हैलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल हाई एजुकेशन जोन में मैं हूँ राज दोस्तो जैसे कि दोस्तो हरियना जीके से रिलेटेड हमारी स्यांदार बहतरीन सीरी चल लई थी और इसके अंदर दोस्तो हमने लगबग 20,000 पलस क्योशन अलग लग पाट के तुरू अपडेट भी कर दी है आज दोस्तो हम लेके आए हैं एक लवे बुक से रिलेटेड क्योशन जिसक सब्सक्राइब बिना टाइम बरबाद की शुरू कर लेते हैं आज के फस्ट क्योशन से तो दोस्तो सभी परकार के ये क्योशन एक बुकस या एक नोट्स में तो आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि बहुत सारी बुकस या बहुत सारे नोट्स का निचोड निकाल के जो हम ये क कोशन ले के आते हैं क्योंकि अचसी का कुछ पता नहीं है लेवल का कहीं से भी कोशन उठाए जा सकते हैं तो उसी के इसाफ़े दोस्तों हम यह स्रीज जो है चला रहे हैं पहला कोशन है हर्याना हर्याना राज्य के वर्तमान में कुल साइबर क्राइम थानों की कुल संक्या कितने हैं यहां कुल संक्या दोस्तों पूछी गई है साइबर क्राइम थानों की राइट ऑप्शन के बात करें तो बी हमारा राइट रहेगा आठ तो दोस्तों दो तो पुराने थे दो पुराने क द्वारा स्थापित हरियाना में लीथियम बैटरी उद्योग स्थित है जपानी कंपनी यानि जपान की कंपनी के द्वारा एक यूनिट लगाए गई है लीथियम बैटरी के जो है उद्योग लगाए गया है वो कहां पर लगाए गया है राइट ऑप्षन की बात करें तो जैसे चरम रोग ठीक होता है ऐसा वहां की मानेता है Next question है हरियाना का पहला गाउं जिसमें तलाब के पैनी से सिंसाइक की जाएगी Very important question बनता है दोस्तों और एक टाइप से repeated question भी कहा सकते है Right option की बात करें तो option D रहेगा हमारा क्योड़क है और ये क्योड़क गाउं दोस्तों कहां पर है ये हमारा केथल के अंदर है केथल जिले के अंदर केथल जिले की दोस्तों बात करें तो सबसे पहले जो केवर बनाए गए थे वो केथल के अंदर बनाए गए थे ठीक है तो सबसे ज़्यादा गेवर या सबसे पहले गेवर कहा बनाए गे थे तो केथल के अंदर मनाए गे थे प्योडग गाओं के अंदर दोस्तो ऐसा पहला गाओं है जिसमें तलाब के पानी से सिंसाई की जाएगी हर्याना की नक्षत्र वाटिका विक्सित की गई है बात कीगी दोस्तो नक्षत्र वाटिका की इसको दोस्तो हर्बल वाटिका के नाम से भी जाना जाता है एक मतर हरियाना के अंदर ये विक्सित कीगी है नक्षत्तर के नाम से राइट उप्षन की बात करें तो उप्षन A हमारा राइट रहेगा हिसार के अंदर हिसार के अंदर अगरोवा के अंदर अगरोवा उप्षन दिया जाए तो वो भी दोस्तो हमारा सही रहेगा ठीक है अगर रोवा के अंदर ये हर्बल पार किया दोस्तों नक्षत्तर वाटी का के नाम से इसको विक्सित किया गया है तो right option हो जाता है हमारा option A next question है दोस्तों हमारा नया राज्किय होमेपेतिक औस डाले राज्या में कहां स्थापित किया गया है यह दोस्तो ओस डालिया बनाए गया है, रियाना के अंदर कहां पर बनाए गया है, नाम इसका है, राज किये होमेोपेतिक ओस डालिया, राइट ओप्सन की बात करें तो ओप्सन हमारा B रहेगा कुरुक्षेत्र में, कुरुक्षेत्र में दोस्तो यह बनाए गया है, कुरुक Suzuki company राज्य के किस जिले में नया plant लगाएगी, Suzuki company की दोस्तों यहां पर बात की गी है, एक नया plant स्थापित किया जाएगा, तो right option की बात करें, तो option हमारा A रहेगा जजजर के अंदर, जजजर के अंदर दोस्तों ये unit लगाएगी है, वेसे दोस्तो एक यूनिट यहाँ पे डैन सो कंपनी के दवारा भी कारिय रहता है जजजर के अंदर बहुत विक्सित कंपनी इसको माना जा रहा है क्योंकि बहुत सारे रियाना के लोगों को ये रोजगार दे रही है तो एक नया प्लांट टी सुजू की कंपनी का जजजर क के अंदर लगाया जा रहा है नैस क्योंसन है दोस्तो हमारा बागडा डेम से समंदित नहीं है अलका से क्योंसन है और नहीं है से समंदित क्योंसन दोस्तो आजकल एक जाम में पूछे जाने लगे हैं राइट ऑप्सन की बात करें तो ऑप्सन सी हमारा राइट रहेगा सर पुनरों का सम्मन जो है दूर दूर तक बाकडा डेम से नहीं जुड़ा हुआ दिखाई देता तो राइट ओप्सन हमारा हो जाता है ओप्सन C नाइस क्योंटन है हमारा हरियाना की 960 वरस पुरानी मजार कहा चीता है नाइस क्योंटन है चोदरी चरन सिंग विशो विद्याले की परमुख पतरीका है चोदरी चरन सिंग उनिवस्टी के दोस्तों हम बात करें है जिसके स्थापना 1970 के अंदर की गई थी और इसकी पतरीका की हम बात करें तो राइट उप्सन हमारा भी रहेगा हरियाना कहिती चोदरी चरन सिंग विशो भी देलाई कि परमुख जो पतरीका है वो दोस्तों हरियाना कहिती के नाम से है चोदरी चरण सिंग उनिवस्टी दोस्तों हमारी सार के अंदर है स्थापना उसकी 1970 के अंदर की गई थी जैसे गुरु जंबेश्वरी उनिवस्टी भी दोस्तों बहीं पर है जिसकी स्थापना 1995 के अंदर की गई थी टोनों के दोनों उनिवस्टियां धोस्तों एक्जाम में पूछा जा चुई है next question बहुत श्यांदार question है और एक्जाम में पूछा गया है राज्य में उजवल्ला वर्ष जो है वो किस साल बनाए गया उजवल्ला वर्ष की दोस्तों बात कीगई है तो right option की बात करें तो option A हमारा right रहेगा इसमें 2018 वर्स के दोरान हरियाना के अंदर उजवल्ला वर्स मनाया गया था तो right option हो जाता है हमारा option A next question है हरियाना में उप सरफंच का पद किस वर्स खतम हुआ उप सरफंच की पद की दोस्तों बात की गी है कई बार पूरा डेट इसे पूछा जाता है तो right option की बात करें तो option A हमारा right रहेगा 1996 के अंदर हरियाना में उप सरफंच का पद खतम किया गया था option C हमारा right रहेगा 1907 वर्स के अंदर दोरान जो है लाला लाजपत रहेगा देश निसकासन डेंजिल इबर्स नामक अंग्रेश थे उसके दवारा दोस्तों किया गया था तो right option हमारा हो जाता option C next question है बगवान किरिशन बैब बलराम का मुंडन संसकार राज्य की किस मंदिर में हुआ मंदिर पुथा गया है और दोस्तों ये मंदिर थोड़ा सा famous भी है right option की बात करें तो option A हमारा right रहेगा पद्दरकाली मंदिर की हम बात करें है देवी कूप मंदिर हमारा कुरुक्षेतर के अंदर है बिरला मंदिर भी हमारा कुरुक्षेतर के अंदर है बिरला मंदिर का निर्मान दोस्तों जूगल किस और के दवारा करोए गया था सभी को पता है तो इसके दोस्तों right option की बात करें तो option A हमारा right रहेगा बदरकाली मंदिर next question है हमारा राज्या में vocational education की सुरुवात किस वर्ष हुई same detail line में क्यों दोस्तों ये exam में पूशा जा चुका है right option की बात करें तो option D हमारा right रहेगा 1990 वर्ष के दुरान हर्याना के अंदर vocational education की सुरुवात हुई थी right option हो जाता है हमारा option D next question है के अंदर ये बेंस अनुसंदान की स्थापना कब हुई बेंस अनुसंदान की स्थापना की दोस्तों यहां पर बात की गी है right option की बात करें हलका सा क्योंशन हैं 1985 वर्स के दोरान हरियाणा के अंदर केंदर ये बेंशन के स्थापना की ग этि यह तो right option हो जाता है हमारा option B 1985 वर्स की हम बात कर रहे हैं हरियाना का सबसे पुराना सहर कौन सा है, सबसे पुराना सहर दोस्तों जो इसका इतिहास अगर आप उठा के देखो, तो चोथी और पांचवी स्थाब दीकर दोरान इसका इतिहास जो है जुड़ा हुआ है, सबसे पुराना सहर हरियाना का सिर्शा को माना जाता है, right option हमारा ह जाता है option C, सिर्शा, इस question है हमारा निमलिक्त में से सर छोटुराम की उपादी नहीं है, सर छोटुराम से सबंदित उपादी नहीं है, देखो, सर की उपादी इनको दी गई है, राय बहादूर की उपादी इनको दी गई है, दीन बंदू की उपादी दी गई है, लेकिन रा राव बहादूर का पद इन्हें नहीं दिया गए तो किसे दिया गए तो राव बहादूर लाला मुरलिदर उनको कौन नहीं जानता सभी जानते हैं ठीक है तो राव बहादूर का पद जो है सर छोटुराम से समंधित नहीं है बाकि सभी के सभी जो ये उपादियां है ये सर दिन बंदू है, राव बहादूर है, राव बहादूर लाला मुरलिदर से समझत है, हर्याना में पांडवों की राजदानी, बहुती स्यांदार कोशन मनता है, हर्याना में पांडवों की राजदानी, राइट ओप्सन की बात करें, राइट रेगा इंदर परस्त, हर्याना मे कहां पर बजर बासा के रसिया वे बजन परसिद है बात कि दोस्तों बजर बासा के जो रसिया वे बजन परसिद है राइट ओप्षन की बात करें तो ओप्षन हमारा बी रहेगा पलवल पलवल के अंदर दोस्तों यह बासा के जो रसिया वे बजन है परसिद है पलवल के हम ब इस पिलाइट से एक इमारा सिनेमा से लेके रामपूरा तक एक सड़क जाती है वो उसका जो निर्माण जो पुरवाय गया था वो लाला लाजपतर आए के दोवरा करवय गया था ठीक है इसको सिनेमा से रामपूरा मोहला वह आज भी कुछ आथ हो सकता है उसके हिसार के next question है हमारा खुला दर्बार वै कन्यादान योजना के जनक कहे जाते हैं खुला दर्बार वै कन्यादान योजना के जनक के रूप में किसी जना जाता है right option की बात करें तो option A हमारा right रहेगा चोदरी देविलाल को राइट ओप्सन हमारा D रहेगा मेवाद कई जगा तावडू ओप्सन दे दिया जाता है तो वो भी हमें जो है सही रहेगा क्योंकि तावडू या मेवाद एक ही बात है तो कई बार तावडू ओप्सन दे दिया जाता है मेवाद की जगा है तो वो भी हमारा क्या रहेगा सही कहा जाता है नाइस कोशन दोस्तों रहेगा कांग्रेस अधिवेशन बात कीगी ये दोस्तों कांग्रेस अधिवेशन की में कुर्सित रहित पंडाल किसकी देन है राइट ऑप्सन की बात करें तो ऑप्सन भी हमारा राइट रहेगा पंडित ने किराम सर्मा कांग्रेस पूछा जा चुका है कि सिवालिक प्रवतमाला की उंची चोटी लगबग 2000 फिट की उंचाई पर एक मंदिर बना हुआ है तो राइट उप्षन के बात करें तो उप्षन हमारा बी रहेगा माता मंतरा देवी का मंदिर बना हुआ है यहां से निकलने वाली नदियों के बारे म एर बेस स्टेशन स्थित है सबसे पुराना वै सबसे बड़ा राइट उप्षन की बात करें तो उप्षन C हमारा राइट रहेगा अंबाला के अंदर हरियाना का सबसे बड़ा वै सबसे पुराना एर बेस स्टेशन अंबाला के अंदर स्थित है स्थापना कई बार पूछ लिए जाती है 1946 के अंदर नेस्ट कोशन है हमारा हरियाना में कहां विशो परसिद बरतन बजार है विशो परसिद या पूरे भारत वर्स के अंदर दोस्तों यह फैमस है राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन D हमारा राइट रहेगा युम्ना नगर की दोस्तों हम बात कोशन मनता है हरियाना में बुडापा पेंशन की शुरुवात कब हुई राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन हमारा ए रहेगा 1987 वर्स के दुरान हरियाना के अंदर बहुत हलका सा कोशन यह दोस्तों यह कई बार एक्जाम में यहां से भी कोशन पूछा जाता है कि ब बुडापा पेंशन की शुरुवात पहली बार हरियाना के अंदर हुई थी ठीक है इसके अलाव दोस्तो 65 वर्स के आयू थी उस टाइम 65 वर्स या इससे उपर की आयू वालों वरिद वैक्तियों को जो है यह बुडापा पेंशन दी जाती थी ठीक है पिर क्या हुआ कुछ तुष टाइम बात, यानि दोस्तो हम बात करें 1991 1991 वर्स के दुरान के बात करें, तो उस टाइम उमर घटा के क्या कर दीती, 60 60 वर्स कर दीती, 60 वर्स या इससे दीक उपर के बुज़ुर्गों को जो है, ये पैंसन जो है वो दी जाती थी आजकल पता है दोस्तों आजकल 60-70 वर्स तो मुश्किल से लोग जीते हैं ठीक है तो उमर उसके हिसाफ से कम कर दीगी उसके बाद दोस्तों ये अगर बात करें 100 रुपे के बाद 200 रुपे कब किये गए एक उसन यहां से भी उठाया जा सकता है ठीक है सूल है राजा हर्शवर्दन के समय कर बुगतान की कितनी वीधियां पर चली थी कितनी वीधियां पूछी गई है राजा हरस्वर्धन के समय वगोतां की कितने वीदिया थी तीन वीदियां हरियाना का पर्तं हाइटेक गाई मसाज है plug कहा सित है राज के बात के बात करें तो अपसन अमारा देया सी रहाएगा इसार के अदर ये कहां स्थित है इसार के अंदर next question है कोस मिनार का निर्मान किसके दोवाण करवाए गया हलका सा question है लेकिन important question है right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा सेरसासूरी के दोवारा हर याना के अंदर कोस मिनार का निर्मान करवाण करवाए गया था राइट उप्शन की बात करें तो उप्शन हमारा A रहेगा सुद से, कहां से मिली है सुद से, कई बार युम्ना नगर उप्शन नहीं दिया जाता, ठीक है ये चीज नोट करने वाली है, कई बार युम्ना नगर उप्शन नहीं दिया जाता, हमें ये तो पता है कि युम्ना परसित बारा मठों में से एक सिरी कालेश वर महादेव मठ स्थित है मठ दोस्तों यहां से पूचे गई है पूरे विशो के अंदर बारा मठ परसित है तो यह जो इन में से एक है सिरी कालेश वर महादेव मठ यह कहां परसित है राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन भी हमारा राइट रहेगा युम्ना नगर जिले के अंदर ये सिरी कलेस और मादेवमठ जो है वो स्थित है नाइश कोसन है हमारा पक्की सड़कों के गनतों में अमबाला का स्थान है कई बार स्थान पूछ लिया जाता है ठीक है प्सन की बात करें तो उप्सन भी हमारा राइट रहेगा जगादरी के अंदर अगर सुद ऑप्सन दिया जाए जगादरी के अंदर हर्याना का सबसे प्राचीन कुओए थे भात की गी है right option की बात करें तो option हमारा रहेगा P कुरुक्षेतर के अंदर कुरूक्षेतर के अंदर दोस्टो संदर कूप जिसका निर्मान योधिष्तर के दवारा करवाया गया था हर्याना का सबसे प्राचीन कुवा कुरुक्षेतर के अंदर स्थित है next question है हमारा कोन से सासक की मिर्थिव सुरुंग फटने से हुई ये अचसी एक्जाम से में बहुत बार पूछा गया है तो कलिजर के अंदर दोस्तों 1545 वर्स की हम बात करें तो सेर सागी सेर सागी मुर्थिव होई थी सुरुंग फटने के कारण तो राइट उप्सन हो जाता है हमारा उप्सन C नेश्ट उप्सन हमारा हर्याना के इतियास की जानकारी किस अभिलेक से मिलती है अभिलेक दोस्तों यहां से पूछा गया है किस अभिलेक से हर्याना के इतियास की जानकारी मिलती है राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन यह हमारा राइट रहेगा टोपरा अभिलेग से हरियाना के इतिहास की जानकारी मिलती है पसुपति संपर्दाई का अविलेग दोस्तों सिर्साज से समन्दित है करोश्टिबासा का अविलेग दोस्तों हमारा कहां से समन्दित है करनाल से गुजरी अविलेग वेसे है नहीं वेसे लिखा हुआ है तो टोपरा विलेक से दोस्तो हरियाना के इतियास की जानकारी मिलती है राज्यमे कंक्रीट से बना सबसे बड़ा बांध यहां पर पूछा गया है राइट ओप्सन हमारा ए हो जाता है हतनी कुन हतनी कुन बिराज बांध जो है वो हरियाना का सबसे बड़ा कंक्रीट से बना हुआ बांध है एक दोस्तो क्रोशन पूछा जाता है कि सबसे बड़ा मिट्टी से बना हुआ बांध कौन सा है तो दोस्तो वो ओटू बांध है जो हमारा सिर्साज ले के अंदर सित है वहाँ से भी कई बार एक जामे करशन लाजमी पूछे जाते हैं जोरज थोमस दवारा कितने गाउं बसाए गए जोरज थोमस के गाउं दोस्तों पूछे गए है राइट अप्सन की बात करें तो अप्सन बी हो जाता है फिरोज तुगलक हर्याना की सबसे प्राचेन नहर पूछा जाए तो वो भी हमारी पस्चिमी अमना नहर हो जाती है क्योंकि ये एक्जाम में क्योशन ये पूछा जा जा जुका है 1355 वर्स के दुरान कहा जाता है कि फिरोज तुगलक के दौरा पस्चिमी अमना नहर का निर्मान करुवाए गया था नेश कोशन है हर्याना की मुख्य हवेली गंगा राम गंगा राम हवेली पूछी गए दोस्तों हर्याना के अंदर कहा स्थित है हर्याना के किस सताबदी को बक्तिकाल के नाम से जाना जाता था राइट ऑप्शन के बात करें तो ऑप्शन हमारा C रहेगा 28 सताबदी हर्याना की जो 28 सताबदी का जो वक्त जो था उसको दोस्तों बक्तिकाल के नाम से जाना जाता है राइट उप्शन हमारा हो जाता है उप्शन C, सल्तनत काल में सबसे छोटा इकता था, सबसे छोटा इकता पूछा गया है, राइट उप्शन के बात करें तो उप्शन हमारा A रहेगा पलवल, और पलवल के अंदर दोस्तों 30-40 गाउं थे, तो इसको सबसे छोटा इकता के र कि स्थापना युम्ना नगर के किस गाउं में हुई राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन हमारा सी हो जाता है चुहुपुर गाउं ठीक है चुहुपुर गाउं के अंदर चोधरी देविलाल प्राकरतिक पारक की स्थापना हुई थी नेस कुछन हमारा हर्याना की सर्विस सेंटर की स्थापना की गई है यहां प्रदेश की पर्थम जेल जिसमें सर्विस सेंटर की स्थापना की गई है राइट ऑप्शन की दोस्तों हम बात करें तो ऑप्शन हमारा सी रेगा जीन के अंदर हर्याना की जीन जीले के अंदर सर्विस सेंटर की स्थापना की गई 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 नेस्ट ओप्सन है हमारा कोरवी बासा के कुल 650 सब्दों की रचना किस ने की कोरवी बासा के कुल 650 सब्दों की रचना किस ने की राइट ओप्सन हमारा बी हो जाता है डोक्टर के लास अंदर के दवारा जो कोरवी बासा के 650 सब्द है उनकी रचना ड राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन ए हमारा राइट रहेगा युम्ना नगर जिले में 11 सिय सती माता का आसरम सित है नेक्स क्योचन है हमारा अल्यूविलिये मिट्टी राज्य के किस जिले में सरवाधिक पाई जाती है एक दोस्तों क्योचन पूचा जाता है लाल चेस् में यूबिया में अल्यूविल्य को जाती है तो उसका जो राइट ऑप्षन होगा वो भी होगा अगर इसका पूचा जाए यूजन योजन की हुई सबसे सस्ता बोजन योजना की शुरुवात हुई थी दोस्तो राइट उप्सन हमारा सी रहेगा अमाला से पूछा जाए कब तो 14 जनवरी 2020 वर्स के दोरान सबसे सस्ता बोजन की शुरुवात हुई थी राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन C next question है मारा बुढिया हवेली की नेव किस के दवारा रखी गई बुढिया की हवेली की नेव पूछी गई है किस के दवारा रखी गई right option के बात करें तो option हमारा हो जाता है A, बाबर के दवारा बुढिया के हवेली की नेव रखी गई थी राइट उप्शन अमारा हो जैता है उप्शन A, हरियाना का धरम चकर कहां स्थिते हैं, हरियाना के धरम चकर की बात करें तो राइट उप्शन अमारा D रहेगा, युम्ना नगर के अंदर, तो अचोग के चकर को भी धरम चकर के नाम से जाना जाता है, राइट उप्शन अमा मात करें तो अफ्टन हमारा C रहेगा विसंबर्नाध विसंबर्नाध को सीक के दवारा हर्याना की जो परसिद कहानी है ताईव है रक्षय बंदन इसके लेकश कर रहेे मैं नैश्च कोस्टन है दोस्तो हमारा текстस्टाइल मसीनरी निर्मान का मुख्य के अंदर किस सहर को कहा जाता है। तो और पनिपत में निर्मान का काफी बड़े सतर पर निर्मान किया जाता है। next question है परमवीर चक्कर से समानित मेजर होश्यार सिंग किस खेल के खिलाडी थे right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा बोली बोल के और ये कप्तान भी रही है ठीक है तो right option हमारा हो जाता option B next question है अनीता कुंडू के दवारा हाली में उत्राकंड की चोटी पर तिरंगा फैराया उत्राकंड की कौन सी चोटी पर नाम चोटी का पूछा गया है right option की बात करें तो option हमारा रहेगा A रोद्दू गेरा उत्राकंड की एक उंची चोटी का नाम रोद्दू गेरा है उस उंची चोटी पर अनीता कुंडू के दवारा जो है तिरंगा फैराये गया था next question है दोस्तो हमारा किस सहर से चारों दिशाओं में रेल मारग जाता है रेल मारग पूछा गया है चारों दिशाओं से रेल मारग जाता है आसोग किस मस्जित थे ? राइट अप्सन कि बाद करेंatic next behaviors . असोग का संबंत किस मस्जित था ? मरेवंसे ! Next question है दोस्तों हमारा राज्य की किस मस्जिद में गैहरा सोब वरस impul Sharni पुराना महावीर मंदिर सित है ? राज्य में किस मस्जिद में ? यानि कि दोस्तो मस्जिद के अंदर मंदिर बना हुआ है, मंदिर का नाम महाविर मंदिर है, और दोस्तो ये कितने वर्स पुराना है, 1100 वर्स पुरानी, यानि दोस्तो बहुत ज़्यादा पुराना मंदिर बना हुआ है, ये मस्जिद के अंदर, राइट ओप्षन के बात कर जाए तो खेड़ा गाऊं के अंदर दोस्तों यह होलिक्स कारकाना वो द्योग स्थित है, सौनिपद के कहड़ा गाऊं के हम बात कर रहे हैं, नैसी कोछन है दोस्तों है सूपर übersित बुग जो केवल साँग पर अधारित है, एसी दोस्तों हम बात करें हैं, जो केवल किस पर अ समंधित होली का मեղा बरता है 25 गाओं से समंधित होली का मेला कहां पर बरता है राइट ऑप्षण की बात करें तो ऑप्षं兒 C हमारा राइटर का होडल बंचारी के अंदर दोस्तों 24 गौन से शमंधित मेला बरता है राइट ऑप्षण हमारा हो ज departments पुरश कबड़ी नरसरी के अधर स्थापित किया गया था एक मात्तर ही के अंदर के अधर घेगा अंबाला nightmares के अंधर अगर इसका रोश पूझा जाए था तो 1957 वर्ष के दौरान ये जो के अंदर ये पुस्तकालिय है वो अंबाला जिले के अंदर स्थापित किया गया था हरियाना के परसिद निबंदकार पूछा गया दोस्तो हरियाना के परसिद निबंदकार कोन है हरियाना के बाद कर रहे हैं दोस्तों राजय में कृत्रिम निर्मान अंग निर्मान के अंदर किस्ता आपना कहां पर के गई तो राइट अप्षन हमारा हो जाता है ओप्षन A फरीदाबाद और फरीदाबाद का विश्वी देले एक दोस्तों YMCA यह सबसे ज़ादा विश्वी देले एकजाम में पूछा गया क्योशन है YMCA विश्वी देले दोस्तों काम पर सेता है हमारा फरीदाबाद के अंदर नेस्ट क्योशन है स्री कृषन के गूरू का क्या नाम था यहां पर दोस्तों गूरू से समंदीत क्योशन पूचा गया है राइट उप्षन हमारा हो जाता है उप्षन B सांदीपनी सिरी कृषन के गूरू का क्या नाम था सांदीपनी राइट उप्षन हमारा हो जाता है उप्षन B next question हमारा हर्याना की खूनी सड़क बहुत ही स्यांदार क्वेशन मनता है हर्याना की खूनी सड़क right option की बात करें तो option हमारा रहेगा B हाँ C के अंदर दूस्तो हर्याना के अंदर है खूनी सड़क बनी हुए क्या इतियास जुड़ा हुआ है कि 19 अगस्त 1857 के दिन इसार के किले में जैसे नागोरी गेट के पास है यहाँ पे एक लड़ाई लड़ी गई थी ठीक है जैसे मंगाली है रोनात है ठीक है और जमालपूर है इसके आसपास के सेतर थे बाटला है ठीक है तो उस टाइम जो है एक लड़ाई ठीक है और बाकी जो उस और बच गए थे उनको अंडोमा निकोबार की एक जेल है वहाँ पर बेज दिया गया थे ठीक है तो यहाँ पर सहिदों के खून से सड़क लाल हो गई थी तो इसी के कारण हासी की इस सड़क को खूनी सड़क के नाम से जाना जाता है तो राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन बी नाइस क्रोशन है राध्या के किस जिले में एक खेरी का वरिक्स है जो 75 साल में एक ही बार फल देता है ऐसा एक वरिक्स है जो 75 वर्स के दोरान सिरफ एक ही बार फल देता है खेरी का वरिक्स है राइट उप्शन के बात करें तो अप्शन अमारा C रहेगा लोहारू लोहारू के कीले में दोस्तों ये वरिक्स बना हुआ है जो 75 वर्ष के दौरान शिरफ एक बार ही फल देता है next question है लाला सुर्जबान किस से समंदित है लाला सुर्जबान की दोस्तों बात केगी है किस से समंदित है right option की बात करें तो option हमारा रहेगा B. दांडी मार्ज दांडी मार्ज के अंदर दोस्तों एक मात्र बैक्ती थे लाला सुर्जबान दो इसमें समिलित थे दान्री मार्च कब शुरू किया गया पूछा जा सकता है तो 1930 वर्ष के दोरान शुरू किया गया था स्यांदार क्रेशन यहां से बनता है नेस्ट क्रेशन है पूरे हरियाना प्रदेश में क्रीशी विदी कहां से मिली है नेस कोसन है हमारा यदि एटलस साइकल उद्योग सोनिपत में है तो मिल्टन साइकल उद्योग कहां पर सित है ठीक है एटलस का सभी को पता है यहां पर बताना है मिल्टन या अकेला मिल्टन पूछा जा सकता है कि मिल्टन साइकल उद्योग रियाना के लिग अंदर कहां सित ह राइट ओप्षन की बात करें तो ओप्षन हमारा ब्रहेगा B, सोनिपत जिले के अंदर हरियाना के अंदर Milton साइंकिल उद्योग और वहीं पर दोस्तो एटला साइंकिल उद्योग भी स्थित है, नेस्ट कोस्टन हो जाता है दोस्तो हमारा राजय में असो के कूल कितने अभिल प्ली में स्थिता इंदर परस्ता रियाना में नई स्थिता ये कहां पर स्थिता दिल्ली के अंदर स्थिता है राइट ओप्षन हो जाता है हमारा ओप्षन बी इस सारे फिरोजा से पहले वहां पर क्या था तो वहां पर दोस्तों दो गाउं थे ठीक है क्या थे दो गाउं एक तो दोस्तो छोटा लोरेंस था एक बड़ा लोरेंस था जिन गाओं को इस नाम से जानते थे एक छोटा लोरेंस एक बड़ा लोरेंस ठीक है इसार फिरोजा से पहले वहाँ पर दो गाओं थे नेस्ट उप्षन है हमारा बीश्वी जंगंणा के अनुसार सरवाधिक हाती कहां पाए जाते हैं तो राइट उप्षन की बात करें तो उप्षन B हमारा राइट रहेगा यम्ना नगर के अंदर और यम्ना नगर ये एक मातर है तो जहां सब से ज़्याधा हाती पाए जाते हैं और सरवाधिक हाती भी दोस्तों यहां पर पाए जाते हैं राइट उप्षन हमारा हो जाता है उप्षन B next question दोस्तों आज का है हमारा 18 साइकिल उद्योग की स्थापना कब की गई 18 साइकिल उद्योग की स्थापना की हम बात करें तो 1951 वर्स के दुरान जो है 18 साइकिल उद्योग का सोनिपत के अंदर जो है इसकी उनिट लगाई गई थी next question है कल्यानी कल्यानी श्रोवर कहां स्थित है हरियाना के अंदर दोस्तों बात करें कल्यानी श्रोवर कहां स्थित है तो राइट उप्सन अमारा सी रहेगा रामराई जीन के अंदर कल्यानी श्रोवर जो है वो स्थित है next question दोस्तों बहुत श्यांदार कोशन है देश बक्तोंने दिन दाहारे बरी कचेहरी में यहां के डिपटी कलेकTOR मिस्टर वेडरनबरग को पर कोर्ट रूम में गोली मार कर हत्या की और यहान के इतियास में दिन दाहारे बरी कचेहरी के अंदर की कहां के कलेक्टर को गोली मारी गई थी, right उप्शन हमारा हो जाता है उप्शन B इसार की कलेक्टर को जो है बरी कचैरी में गोली मारे गई थी तो राइट उप्शन हमारा हो जाता है उप्शन B नेस कोशन है हमारा रामगड का किला कहां पर स्थित है ठीक है राम की पांच राणी थी ऐसे हमने ट्रिक भी बनाई हुई है तो राणीपूर का किला और रामगड का किला दोनों के दोनों हमारे कहां पर स्थित है पंचकूला जिले के अंदर स्थित है नेस कोशन है हमारा बा उपरताब समाचार पतर जो है इनके दोरा निकाला गया था, राइट ओप्षन हो जाता है हमारा ऑप्षन B, नेस्ट गोचन है हमारा महाबार्थ के नुकुल दिगविजे, शिरी सांख में किन किल्लों का वरनन्ग है, महाबार्थ की दोस्तों बात कीगी है नुकुल दिगव next question है हमारा पंडित लखमी चंद के गूरू का क्या नाम था ये भी दोस्तों question सेम डिटो लाइन में पूछा जा चुका है exam में right option की दोस्तों हम बात करें तो option रहेगा हमारा ए इनके गूरू का क्या नाम था मान सिंग नाम था पांडों की कूल देवी कौन थी right option की बात करें तो option C हमारा हो जाता है जैन्ति देई पांडों की कूल देवी कौन थी जैन्ति देई next question है दोस्तों हमारा जस्ती लोहे का सरवादिक उत्पादन कहां पर होता है बात कर रहे हैं जस्ती लोहे की, लोहे का कई बार पूछ लिया जाता है, लोहे के गार्डर का निर्मान पूछ लिया जाता है, लोहे के पाइब निर्मान का पूछ लिया जाता है, तो सभी के सभी का right option जो हो जाता है, वो option हमारा D हो जाता है, हिसार, जस्ती लोहे का सरवाद अधिक उत्पादन हिसार के अंदर होता है नेस्ट कोशन है हमारा मंसा देवी साइन एक्ट की स्थापना कब हुई बात कीगे दोस्तों मंसा देवी साइन एक्ट की स्थापना कब हुई राइट ऑप्सन की बात करें तो ऑप्सन एह रहेगा हमारा 1991 के दुरान मंसा देवी हमारा रहेगा समालखा समालखा पानीपत के अंदर कई बार पानीपत ऑप्शन दिया जाता है एक पानीपत का दोस्तों जो बाहोली है वो सबसे ज़्यादा एंप्टन है उसभी इंडियन ओयल का सबसे बड़ा उद्योग वहाँ पर लगाए गया था ठीक है और बार-बार कोशन वहाँ से उठाए भी गए हैं तो नेश ले कंपनी उद्योग पूछा जाए तो हमारा हो जाता है बी पानीपत समाल का पानीपत के अंदर नेश कोशन है सिरी कृष्ण जुन रत जो है वो स्तेत है नेश कोशन है दोस्तो हमारा हर्याना का पर्थम गद्यांस है या दोस्तो हर्याना का पर्थम गद्यांस कौन सा है राइट ओप्शन की दोस्तो हम बात करें तो ओप्शन हमारा रहेगा डी अकाइदे आजम अकाइदे आजीम या अकाइदे प्रिम जो है वो दोस्तो हरियाना का पर्थम कद्यांस है, राइट उप्सन हो जाता है हमारा उप्सन बी और ये दोस्तो सभी की सभी तरीका है, सबसे इंपोर्टेंट है, जमनातथ है, सबदबूंद है, नेश्ट कोशन हमारा टोपरा अभिलेक की सपर अधारित है, एक तो बलिदान स्टेडियम कहां पर स्थित है, बलिदान स्टेडियम की दोस्तो हम बात करें, तो उप्सन सी हमारा राइट हो जाता है, सरकी दादरी के अंदर बलिदान स्टेडियम स्थित है, इसके हमने ट्रिक बनाई थी, हमने ट्रिक ली वीडियो स्टेडियम की अलग से जो ह दादाओं ने पढ़िए था तो इसी के साथ दादरी के साथ दादा जोड के यह त्रिक के साथ कोवर भी किया था तो बलिदान स्टेडियम हाँ अब बात करें तो option हमारा C रहेगा नाहर सिंग स्टेडियम जो है वो महारा बलब गड़ फरीदाबाद से सबंदित है very important question मनता है स्यांदार question मनता है next question है हमारा 70 वर्स अधिक पूरानी सफेद रंग की मूर्ती हरियाना में कहां पर स्थित है 70 वर्स पूरानी है और सफेद रंग की मूर्ती है ये हरियाना में कहां पर स्थित है right option की बात करें तो option हमारा रहेगा A यम्ना नगर यम्ना नगर के चिठा में जो है 70 वर्स पूरानी जो है सफेद रंग की मूर्ती है हमारे यम्ना नगर के चिठा में next question है हमारा हर्याना के जुडुआ सहर किसे कहते हैं बहुत ही अच्छा question बनता है हर्याना के जुडुआ सहर के रूप में किसे जाना जाता है option B जो रहेगा वो हमारा right रहेगा यमना नगर और जगादरी को हर्याना के जुडुआ सहर के रूप में जाना जाता है option B जो रहेगा वो हमारा क्या रहेगा, right रहेगा, वैसे हां C दोस्तों इसार के अंदर है, इंदरी करनाल के अंदर है, गरोंडा करनाल के अंदर है, असन से समंदीत करनाल से question पूछा जाता है, पानिपत इसराणा जो है पानिपत के अंदर है, संभाल खाभी दोस्तों हमारा क च्कूला जिले के अंदर स्थित है आज का दोस्तों नेश्ट क्योशन और श्यांदार क्योशन है लखानी जूतों वे चपल का निर्मान उद्योग स्थित है लखानी जूतों वे चपलों का निर्मान जो है किया जाता है इसा उद्योग कहां पर स्थित है राइट ऑप्सन की सिरंपोर के दवर दोस्टों इसकी स्थापना की गई इतनी है तो राधा स्वामी सिकंदरपूर का बर पर तम टो न hm9 पर डेडर बना हुआ है तो next question हमारा हर्याना में खूनी जील कहां पर सित है खूनी जील जील दोस्तों इसको खूनी जील के नाम से इसलिए जाना जाता है तो कि यहां पर बहुत सारे युवाओं के डूबने से जो है मिर्त्यू हो चुकी है जो है उनकी मोत हो चुकी है ठीक है बहुत सारे लोग जो है इ दोस्तों इसका जो है जाना जाता है तो इसको खूनी जील के नाम से जाना जाता है हर्याना उर्दू अकादमी की स्थापना कब की गई हर्याना उर्दू अकादमी की स्थापना की दोस्तों हम बात करें का किला जो है कहा है सी स्फ़ारा का किला जो है इसके दोस्तों हमने ट्रिक होना थी बुडिया बहुत चिचोरी की थी जा किस भी ट्रिकली वीडियो से किल्ले जो है हमने जो है एक मज़े KIRBY से करवा रखे हैं राइट तो सबसे पहले आयोजन स्थल यहां से पूछा गया है कि 2006 में आयोजन स्थल जो है वो कहाँ पर किया गया था बाग बगीचों का विरासत महुच्छव के दोस्तो हम बात करने हैं राइट ओप्षन भी रहेगा पिंजोर में बाग बगीचों का विरासत महुच्छो दोजार थै में पिंजोर के दन सबसे पहले जो है इसका योजन किया गया था नेश कोशन है दोस्तों हमारा फिरोसा तुगलक के दौरा बसाया गया तीसरा सहर अब दोस्तों पहला पूचा जाता है कई बार दूसरा पूचा जाता है यहाँ से तीसरा पूचा गया है तो तीसरे सहर की बात करें तो हरनिखेडा नाम है उस सहर का क्या नाम है हरनिखेडा तो फिरोसा तुगलक के दौरा बसाया तीसरा सहर है हरनिखेडा नेस्ट कोशन है हरियाना राज्या अभिलेखागार कहां पर स्थित बात कीए दोस्तों हरियाना राज्या अभिलेखागार की राइट ओप्षन की बात करें तो डी हो जाता है हमारा पंचकूला के अंदर हरियाना राज्या का अभिलेखागार पंचकूला जिले में स्थित है next question हमारा गलीचा उद्योग वद दरी उद्योग दोनों होई सहींगत रूप से दोस्तों इनको जाना जाता है गलीचा उद्योग के रूप में भी और दरी उद्योग के रूप में भी तो right option हमारा हो जाता है option A अम्बाला जिसको मिक्सी सिटी के नाम से भी जाना जाता है गलीचा उद्योग बदरी उद्योग में पूरे भारत वर्स के अंदर दोस्तों अम्बाला जिला जो है वो फेमस है आज का दोस्तों नेक्ट कोशन हमारा राज्य की वह इमारत जो लाल किले की हूब हूब नकल करके बनाये गया है या हूब हूब नकल करता है ठीक है राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन हमारा रहेगा बी सी स्माहल सी स्माहल की दोस्तों हम बात कर रहे हैं हर्याणा राज्य की वह है इमारत जो लाल किले की हूब हूब नकल करके बिनाए गया है, राइट ओप्शन हमारा रहेगा, ओप्शन हमारा B, C स्माहल की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, नेश कोशन है, राज्य के किस जिले में सरवादी गो सालाईं पाई जाती है, हलका सा कोशन है, राइट ओप्शन डी रहेगा हमारा सिर्शा के अंदर, राज्य के किस जिले में सरवादी गो सालाईं पाई जाती है, तो सिर्शा जिले के अंदर सबसे ज़्यादा गो सालाईं पाई जाती है, नेस कोशन है दोस्तों हमारा रेडियो वे टेलिविजिन का निर्मान सरबादिक किस दिले में होता है बात कीए कि दोस्तों रेडियो वे टेलिविजिन का निर्मान हरियाना के किस दिले में सबसे ज़्यादा होता है राइट ओप्षन की बात करें तो सी रहेगा द्योकि सहर के रूप में भी जाना जाता है नैस कênution है हमारा पर्षिद heritage मेला कहां पर बरता है ये भी question दोष्टो से आंदार है right option हमारा ए रहेगा पंशकूला के अंदर हर्याना का heritage मेला जो सबसे famous है ये दोस्तों पंशकूला का option भी दिया जा सकता है वहाँ से भी हमारी right option उठाया जा सकता है तो नम्मि वाले sail one दोस्तों जाधा तर सिवालिक श्रेनी कि पहाड़ियों के इंतरगर पाई जाते है तो वहाँ से भी question पूछा साकता है next question दोस्तों रहेगा कहां के पुरुषों का डहल नामक नीरते famous है परसिद है डहल नामक नीरते के दोस्तोält बात किये 날ipada जो बात कीगी है रइट ओप्सन सी रहेगा कैथल में कहां ये पुरुत्सों का डहल नामक नीरते है सबसे जदा famous है तो कैथल के पूरुसों का ये जो है लो famous है परसिद है राइट ओप्सन क्या हो जाता है हमारा ओप्सन ए नेस्ट कोर्शन है हरियाना की सबसे चोटी तहसील है हरियाना की सबसे चोटी तहसील की दोस्तों बात करें राइट ओप्सन हमारा हो जाता है ओप्सन बी पंच्कूला जिले में हरियाना की सबसे चोटी तहसील पंच्कूला चीनी मीलें से सेमंधीत क्योसन उठाया जाता है ठीक है एक साहब आख हीमीलें स्वेति जाशन उठाया जाता है याड़ा जीनी Millें DOUST rubbish भार एक्जामे की क्योसन उठाया जाता है बगता सीधियम कहां पर सिथ है भगत सिंग स्टेडियम की दोस्टों बात करें और सिर्चा जिले में हरे इना के नदर बगत सिंग स्टेडियम कहां पर सिथ है आज काद अगर को गिरिपादिये मिर्दा का तहसील का जाता है, इसा भी कोशन बन सकता है, या गिरिपादिये मरीदा की तहसील के नाम से जिसको जाना जाता है, राइड ओप्सन की बात करें तो ओप्सन B रहेगा हमारा कालका, कालका की दोस्तों हम बात करें हैं, जिसको गिरिपादि मिटी की तहसिल के नाम से भी जाना जाता है राइट उप्सन महरा हो जाता है उप्सन B हरियाना में प्राचीन खूफिया सुरंग बनी हुई है हरियाना के अंदर प्राचीन खूफिया सुरंग बनी हुई है यह दोस्तों बनी हुई है रानी तलाब के अंदर प्राचीन काल में जो महराजाओं के रानिया होती थी तो वो इस सुरूंग से जो है नहाने तलाब के अंदर आती थी ऐसी अवदारना यहां के मानी जाती है ठीक तो हरियाना में प्राचीन खूपिया सुरूंग जो है वो रानी तलाब जीन्द के अंदर बनी हुई है और इस का पर्थम बाल मित्रपुली स्थाना जो है वो पलोवल जिले के अंदर खोला गया था राइट अप्सन हमारा हो जाता है उप्सन ए नेक्स्ट है हमारा हरियाना राज्या का सरवादिक अबैरने वाला जिला यहां से भी इंट्रस्टिंग तोसन उठाय जाता है अरियाना राज्या का सबसे जदा अबैरने वाला जिला पंस्कूला है परजनन के अंदर वाला जिला पूछा जाए तो वो भी दोस्तों हमारा कहा है पंस्कूला ही है राइट अप्सन हमारा हो जाता ये हामारा करणाल से समंदित है फारमा पारक की दोस्तों हम बात करें ठीक है यह किससे समंदित है पानी पत से समंदित है। तो इसका right option ठीक कर ले है right option हमारा B, indoor stadium, next question हमारा निमन में से इसार से सबंदित है, इसार की दोस्तों यहां पर बात किये गी है, right option की बात करने तो option हमारा D हो जाता है, pipe निर्मान, garden निर्मान, और पंसमार्क किसी के, इन सभी का निर्मान जो है इसार के अंदर किया जाता है, तो right option हमारा हो जाता है option D, next question है, आज का हमारा रमायन सलोकों का फलक मिलता है, या दोस्तों रमायन सलोकित फलक जो है, हर याणा में कहां से मिला था, ठीक है, तो right option की बात करें तो option B हमारा right रेगा नचार खेडा बिवानी से, ठीक है, जैसे हमने trick मनाई थी कि रमायन, रम काल के सीखे बगरे मिले है, ठीक है, खोकरा कोट रोतक से दोस्तों सीखे डालने के सांसे बगरा मिले है, बहुत interesting question यहां से उठाए जाते हैं बार बार, next question है, परसिद बिस्कुट, बिस्कुट की दोस्तों यहां पर बात कीगी है, 555 का उतपादन कहां पर होता है, right option की ब अरियाना के सांस्कृत, अरियाना के मेले तो यहार, जो भी question बनते हैं, जितने भी बनते हैं, हमें सारे के सारे मेरे हिसाब से कावर करने जरूरी है, क्योंकि अचसी कहीं से भी question उठा सकती है, और त्यारी भी आजकल सभी की जबरदस्त रहती है, local question सभी को याद रहते है, साइध मिनार खडपका कहां पर स्थित है, right option की बात करें, option B हमारा राइटर का अथीन, साइध मिनार खडपका जो है वो अथीन के अंदर स्थित है, next question है हमारा हरियाना में खेजडी सरवादिक पाया जाता है, खेजडी, खेजडी की दोस्तों बात करें, right option हमारा सी जाता है, right option हमारा हो जाता, option C, next question है, पर सिद्व एक मातर मिट्टी का किला कहां पर स्थित है, famous भी है और मिट्टी का किला भी है, ठीक है, तो ये एक मातर कहां पर स्थित है, right option की बात करें, तो option हमारा A हो जाता है, सिर्शा में, सिर्शा का दोस्तों राणिया शेतर है, वहाँ पर दोस्तों ये मिट्टी का किला जो है वो बना हुआ है, राणिया रियासत एक बहुत बड़ी रियासत रही है, और पहले के एक्जाम में राणिया रियासत से सबसे दादा क्योशन उठाए गए हैं, तो एक मातर मिट्टी किला या रियासत इसको हम कह सकते हैं, जो राणिया के अंदर है, सिरसा जिले के हम बात कर रहे हैं, नाज क्योशन है, तक्या बनवा फकीर सनक्सित इमारक स्थित है, बात कर रहे हैं दोस्तों, तक्या बनवा फकीर सनक्सित इमारक की, राइट उप् 시न हमारा D रहेगा पंस्कूला जिले के अंदर श्तित है हम दोस्तों बहुत कम टाइम के साथ सारे के सारी क्योशं सारे के सारी क्योशं जो है 500 प्लस क्योशं हर्याना में देशीगी की सबसे पुरानी मंडी उकलाना के अंदर स्तित है, ठीक है, चाय की भी एक उद्योग यांपर पहमस है, छाय का इसार से समंदित, चाय का उद्योग कहां से समंदित है, इसार से, नेस कोशन हैं दोस्तों हमारा, मयूर स्टेडियम का अब नया नाम क्य गया है रउयट उपसन केसा नाहार सिंग स्टेडियुम मैीूर स्टियंग का आफ नया नाम क्या है नाहि 선 स्टेडिय֙ बलब गड़ फड़ जिए दोस्ते हम बात कर रहे हैं हमास नार नोल के सतनाम्यों ने किस मूगल सास्ग का सरवाधिक विरोध किया था, सबसे ज़्यादा विरोद किस मुगल सासक के दवारा किया गया था, और अच्छ सी एक्जाम्स के अंदर दोस्तों ऐसे ही ले के क्योसन, ऐसे ही लेंग्वेज के क्योसन देखने को हाली में मिले हैं, राइट उप्शन की बात करें तो उप्शन B ही रहेगा हमारा ओरंग जेब नारनोल के स्तामियों ने सबसे ज़्यादा विरोध जो किया था मुगल सासक है ओरंग जेब का किया था नारनोल यहां पर ज़ल जबसे रहेगा ह्रियाना का सोला शोובर वाला गांओं कि सदिले ने सथे था परसित साहित्यकार इसरदास रहे हैं, इनका जनम फरिदाबाद जिले के अंदर हुआ था, नैस कोशन है, बारत में डाकू बनकर लूट पार्ट किसने की, बहुत ही अच्छा कोशन मनता है, बारत में डाकू बनकर लूट पार्ट किसके दवारा की गी थी, राइट ओप्सन क इसने डाकू बनकर लूट पाट ही हरियाना के अंदर की थी। भारत की बात कर लो हरियाना की बात कर लो। तो right option हमारा B रहेगा पलोवल जिले के अंदर हरियाना में मटिया का महल या किला सित है, next question है हमारा हरियाना साहितियाक आदमी दवरा पुरुषकार परारम किस वर्स किया गया, यहां वर्स पूछा गया है किस वर्स हरियाना साहितियाक आदमी के दवरा जो है यह परारम किया गया, right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा, 1991 वर्स के दोरान जो है पहली बार हरियाना साहितिया का आदमी का पुरुषकार परारम किया गया था, right option हमारा हो जाता है option B, next छोसन है दोस्तों हमारा सेंट जेम्स चर्च टावर किस वर्स बना, वर्स पुचा गया है, सेंट जेम्स चर्च टावर जो है किस वर्स बनाए गया, right option की बात करें तो option D हमारा रहेगा, 186 वर्स के दोरान अंगरेजों के दोरा सेंट जेम्स बनाए गया, और है कहां पर सित, ऐसा भी क्योस्तों उठ है जाता है कई बार तो ये करनाल जिले के अंदर सित है, right option हमारा क्या हो जाता है, option D, पूचा जाए कहां पर तो ये करनाल में सित है, next question है हमारा बेगम समरू का सेतर किसे कहा जाता है, बेगम समरू की दोस्तों यहां पर बात कीगी है, right option की बात करें तो option हमारा हो जाता है एक करनाल बेगम समरू का सेतर करनाल जिले को कहा जाता है नेश कोसन है हमारा खरबा गोल्फ कोर्स स्टेडियम ये भी स्टेडियम दोस्तों कई बार एक्जाम में देखा गया है खरगा गोल्फ कोर्स स्टेडियम राइट उप्सन की बात करें उप्सन हमारा रहेगा D दोस्तों अंबाला के अंदर घरगा गोल्फ कोर्स स्टेडियम जो है अंबाला जिले के अंदर स्टित है नेश क्योसन दोस्तों है अमारा स्टेडियम से डिलेट दोस्तों हो सकता है कल के एकजाम में एक क्योसन आपका पका हो जाए नेश क्योसन है ताउ देविलाल स्टेडियम कहां पर स्टित है ताउ देविलाल स्टेडियम की दोस्तों हम बात करें तो राइट उप्सन हमारा सी रहेगा गुरू ग्राम जिले में ताउ देविलाल स्टेडियम जो है गुरू ग्राम जिले के अंदर सित है एक दोस्तों ताउ देविलाल स्टेडियम हमारा पंसकुला जिले से भी समंदित है हरियाना का राष्टिय उद्यान बोर्ड कहां पर सित है हरियाना की राष्टिय उद्यान बोर्ड की दोस्तों हम बा हर्याना में सबसे लंबा पूल कहां पर बनाए जा रहा है तो यह सबसे लंबा पूल दोस्तों समाल खा में बनाए जाता है अभी नेसले इंडिया उद्यों की दोस्तों समाल कहां से बात कर रहे थे ठीक है इसराना से समंधित बात कर रहे थे और एक दोस्तों बहली ओयल नेस कोशन हमारा पोदागिरी प्रोग्राम की शुरुवात कब गोई पोदागिरी प्रोग्राम की शुरुवात यहां से कोशन उठाए गया है राइट ओप्शन हमारा सी रहेगा गुरु ग्राम जिले से पोदागिरी प्रोग्राम की शुरुवात की गई थी नैस कोशन है हमारा राज्या में 1500 मेगा वोर्ट की एक मातर गेंस अदारित विद्यूत परियोजना है राज्या में 1500 मेगा वोर्ट की गेंस अदारित विद्यूत परियोजना है राइट ओप्शन की बात करें तो ओप्शन हमारा डी रेगा फरीदाबाद फरीदाबाद के अंदर दोस्तों राज्या में 1500 मेगा वाट की एक मतर गेंस अधारित विद्युत परियोजना शुरू की गी थी नैस कोशन है दोस्तों हमारा डेविस के अनुसार मुगल वास्तुकला की सर्वोत्तम सुन्दर कला करेती है डेविस के अनुसार मुगल वास्तुकला की सर्वोत्तम सुन्दर कला करेती है भी कह सकते हैं, तो हिसार किस बासा का सब्द है, तो ये फार्सी बासा का सब्द है, ठीक है, इसार फिरोजा के नाम से दोस्तों इसको पहले जान दाता है, इसार की हम बात करें तो, ठीक है, अकबर सासनकाल के दुरान दोस्तों ये नाम हटा कर इसार कर दिया गए था, नैस क क नाम से इनको जाना जाता है धिकर न है राय भाधूर लाला मुर्ली दर इनकी उपादी की दोस्तों हम बात करें यसपाल को हाश्या कलाकार के रूप में बनेता के रूप में इनको जाना जाता है। से लेटर भी श리ांदर को सन पूसा जाता है थो खादी का पूरोदा किसे कहा जाता है वह इस दुत. सर्मा । कोशन है हमारा पॉपנदी भास्तुकार कौन थे दो इंद और बी दोनों Edward और रोबर्ट टोर्सल इन दोनों के द्वारा जो है पटोदी महल का वास्तुकार के रूपे इनको जाना जाता है तो राइट उप्षन हमारा हो जाता है उप्षन C नेस कोशन है लाल टोपी बांध किस जिले में बना हुआ है बात कीगी दोस्तो लाल टोपी बांध की अच्छा कोशन मनता है राइट उप्षन ए रहेगा यम्ना नगर में लाल टोपी बांध हरियाना के किस जिले में स्थ है यम्ना नगर जिले के अंदर स्थ है नेस कोशन है हरियाना का अपूगर किसे कहते हैं प्राचीन समय में सिंचाई बाली जमीन को जो है वो चाही के नाम से जाना जाता है, किस नाम से चाही के नाम से जाना जाता है, ठीक है, और जो नाबिया जो है दोस्तों ये अकाल पड़ा था, 1833 और चोंतिस के दुरान जो है ये नाबिया अकाल पड़ा था, इसको अकाल के, नाबिया काल के नाम से जाना जाता है 13334 वर्ष की दोस्तों हम बात करने हैं सिंसाई बाली जुमीन को दोस्तों चाही कहा जाता है और जिसमें कुछ उगाया ना जाए और जो खाली छोड़ी जाए उसको बरानी कहा जाता है क्या कहा जाता है बरानी नाइस क्योशन है हमारा बिट्री समराजे की गुड़ साल एक पीछे टक साल का क्योशन आया था और ये हमारा आगया गुड़ साल का क्योशन राइट उप्शन हमारा हो जाता है उप्शन A अंबाला में बिट्री समराजे की गुड़ साल ठीक है जहांगीर के कोसा दिकारी बाबा फरीद के दवरा सन 1607 वर्स के दोरान जो है वो फरीदाबाद की साफना की गी थी नैस क्योंसन है हमारा अठारवी स्ताब्दी में खेतों की जुताई की स्वार को होती थी जुताई पूची गई है राइट ओप्सन हमारा डी रहेग ठीक है तो वहांपर आप स्वार कर सकते हैं यहां पर आपको उद्वार करना पढ़ेगा नईस क्योंसन हमारा महतमागांधी आस्रम की निव पलूवल में किस के दवारा रखे गई पूछी गई है किस के दवारा रखे गई राइट ओप्सन हमारा बेरहेगा समेलित वेकुल राज्यों की संक्या, यहां दोस्तों राज्य पूछे गए हैं, कितने राज्य रेणों का बांध के अंदर समेलित किये गए हैं, राइट ओप्सन दोस्तों हमारा सी रेगा छे, छे राज्य जो है रेणों का बांध के अंदर जो है समेलित है, नेस्ट कोशन ह हमारा निमलित में से पानिपत से समंदित है पानिपत की दोस्तों हम बात करें तो राइट ओप्षन जो रहेगा वो रहेगा ओप्षन हमारा D उपरोक्त सभी क्योंकि सत्यन कपू दोस्तों कलाकार पानिपत से समंदित है मोहित अहलावत दोस्तों पानिपत से समंदित है कलाकार नेरित चोपडा को दोस्तों कौन नहीं जानता ठीक है ये भी कहां से समंदित है पानिपत पानिपात के पास दोस्तों इनका गाम है खंडरा से समंदित स्यांदार क्योंसन हो सकता किसे निमन में से इसार से समंदित है इसार की दोस्तों हम बात करें तो right option जो रहेगा वो हमारा D रहेगा उपरोक्त सभी बलेकबर्ड, महावेज स्टेडियम, लवनता गरस्त ठीक है इन सभी का समंद जो है वो इसार से समंद है यानि दोस्तों इनका सभी का समंद किस से जुड़ा हुआ है किस दिले से जुड़ा हुआ है इसार से next question हमारा beam stadium कहां पर सित है, beam stadium की दोस्तों बात की गई है, right option की दोस्तों हम बात करें तो option रहेगा हमारा B, बिवानी जी लेके अंदर, beam stadium ठीक है, beam stadium सिंपल B से आप match कर सकते हो, बिवानी हो जाता है हमारा right option B next question है, ताउ देवी लाल किर्केट stadium, मैंने कहाता न, एक किर्केट stadium पंसकुला के अंदर है, एक जो stadium है ताउ देवी लाल के नाम से वो गुरुगराम के अंदर है, ठीक है, तो right option हमारा रहेगा option B, पंसकुला, ताउ देवी लाल किर्केट stadium पंसकुला जिले के अंदर, सित ह ने इस कोशन है द्रोणाचारिय स्टेडियम कहां पर सित है यह भी बहुत शांदार कोशन मनता है राइट ऑप्सन सी रहेगा कुरुक्षेत्र में द्रोणाचारिय स्टेडियम कहां पर सित है कुरुक्षेत्र जिले के अंदर सित है यह हमारा कुरुक्षेत्र जिले के अंदर और भीम सिंग स्टेडियम दोस्तों बिवानी के अंदर और अगर क्योशन पुछा जाए द्रोनाचारे स्टेडियम कहां पर सित है तो ये कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्टित है नेस कोशन है वेलोडरम स्टेडियम कहाँ परसित है यह स्टेडियम से लेटर कोशन इसलिए जादा इसमें डाले हैं क्योंकि एक्जाम में कहीं ने कहीं से क्वेशन उठाया जाएगा राइट ऑप्सन की बात करें तो ऑप्सन भी हमारा राइट रहेगा कुरुक शेतर में क् हरियाणर राजे खेल प्रिशर बिल्ट स्टेडियम में जो है वो हमारा फृदाबाज जिले के अंदर स्टित है नेस्ट कोशन दोस्तो अर्जुन स्टेडियम से समंधित है अर्जुन स्टेडियम जो है वो हमारा काम पर स्टित है जीन जिले के अंदर स्टित है और जीन्द के अंदर सित है नेक्स स्टेडियम जो है वो चोदरी बंसीलाल के नाम से चोदरी बंसीलाल किरकेट स्टेडियम एक ताउदेवलाल किरकेट स्टेडियम पंचकुला में हो जाता है चोदरी बंसीलाल किरकेट स्टेडियम जो है right option B रहेगा राव तुला राम स्टेडियम जो है वो रिवाडी जिले के अंदर श्तित है चलिए next question है हमारा हरियाना राज्य का सबसे प्राचीन पुस्तकाले है श्तित है सबसे प्राचीन पुस्तकाले है दोस्तों हमारा right option A रहेगा अंबाला के अंदर 1957 वर्स के दुरान अर्याना के सबसे प्राचीन पुस्तकाले अंबाला जिले के अंदर इसी स्थापना की गी थी नाइस कोशन हमारा मानव की सबसे पुरानी बस्ती कहां से मिली है मानव की सबसे पुरानी बस्ती के दोस्तों हम बात करें तो right option अमारा C रहेगा कुणाल, कुणाल से जो है मानो की सबसे पुरानी बस्ती, जो है प्राचीन बस्ती हम कहा सकते हैं, मिली है, बीर के उत्पादन में सबसे पर्थम जिला है, बीर के उत्पादन में, सराब का कार खाना भी दोस्तों यहां पर स्थीत है, बीर उत्पादन हमारा रहेगा option A 1973 के दुरान ठीक है 1973 के दुरान आसीगट के किलिए को राष्टिय समारक में गोशित किया गया था और एस ही language में अचसी question आजकल उठा रही है next question दोस्तों रहेगा हमारा June 2019 तक अरियाना में कितने सकी के अंदर खोले जा चुके जून 2019 की दोस्तों बात कर रहे हैं right option की बात करें तो D रहेगा हमारा साथ 2019 तक हरियाना में कितने सकी के अंदर खोले जा चुके थे तो साथ सकी के अंदर जो है 2019 वर्ष के दुरान खोले जा चुके थे हरियाना में सबसे प्राचीन बंदूक वे तलवार निर्मान की फेक्टरी कहां पर स्थित थे सबसे प्राचीन बंदूक निर्मान और तलवार निर्मान की फेक्टरी की दोस्तों बात कर रहे हैं right option हमारा ए रहेगा हिसार हरियाना के अंदर सबसे प्राचीन बंदूक वे हमारी दलवार निर्मान की फेक्टरी इसार के आसी सहर में इसार के आसी आसी भी option दिया जा सकता है इसार भी option दिया जा सकता है next question है हमारा हरियाना का आदर्ता वाला स्थान दोस्तों आदर्ता की दोस्तों बात कीगी है पर्थम जिला कौन सा है राइट अप्सट्न की बात करें तो option B रहेगा हर्याना का नमी वाला पर्थम जिला या दो सवाधरता वाला पर्थम जिला पूछा जाए तो राइट अप्सट्न हमारा B रहेगा पंच कुला Next question है हमारा हर्याना में कच्चा लोहा कहां पर पाये जाता है कच्चे लोहे की दोस्तों हम बात करें, तो right option हमारा A हो जाता है, बिवानी जिले के अंदर, हर्याना के अंदर कच्चा लोहा कहां पर पाये जाता है, तो बिवानी जिले में पाये जाता है, right option हमारा हो जाता है, option A, nice question है, हर्याना का सबसे प्राचीन जंगल की दोस्तों हम ब से इनको जो है नाम लिया जाता है तो राइट उप्सन हमारा सी रहेगा ए और भी दोनों कुरुक्षेत्र का सोनार सिर्चा का सिर्शिकार नेस को सन हमारा हरियाना में साही परिवार का पुल स्थित है साही परिवार के पुल की बात करें राइट उप्सन भी रहेगा जीन जि वह अधिए उसको किस आंदोलन के नाम से जाना जाता है तो राई्ट और धार किला चिला जिसमें 52 कोटियानि होई है right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा मदोगड के किला के हम बात कर रहे हैं मदोगड और कनोड के किले दोनों के दोनों दोस्तों बहुत जादा फेमस है ठीक है जहां से question बार-बार उठाए जाते है right option हमारा हो जाता है option B next question है हमारा East India के किलाब लोहारू में नर्ततव किस ने किया इस्ट इंडिया इसे सबंदित विद्रो ज़रूर याद कराए लहाँ जाए छेए लिरे हैं तरчи किला कनोग estaban सामन देव के सासकों के सिक्के कहां से मिले हैं तो राइट ऑप्षन की बात करें तो अप्षन हमारा बी रहेगा रोत तक से दस्वी स्तापदी में हिंदू राजा सामन देव के सिक्के जो परापत हुए हैं वो दोस्तों रोत तक से परापत हुए हैं नैस के उस्तन है हमारा क गुरुक्षेत्र पुस्तकाल्या का निर्मान किस वर्स हुआ। गुरुक्षेत्र पुस्तकाल्या के दोस्तों बात करें। तो right option हमारा B रहेगा 1967 में। और जो अंबाला पुस्तकाल्या उसका निर्मान दोस्तों 1957 में। ठीक है। 57, 67 दोनों के दोनों पुस्तकाल्या याद हो सकता कि उसने आसे उठा लिया जाई नैस कोसन है दोस्तों हमारा हर्याना का चित्रकला का प्राचीन सकूल है चित्रकला के दोस्तों हम बात करें तो चित्रकला को जो प्रोचान जो मिला है वो रेवाडी से मिला है तो यहीं से ही अर्याना के अंदर सोने का मुकट प्राप्त हुआ है नेश कोसन है जब मातमा गांदी जी रोध तक आये थे तो उनके साथ आये थे उनके साथ कौन आये थे राइट ऑप्शन हमारा ये रहेगा अली बंदू उनके साथ कौन थे अली बंदू थे जब मातमा गांदी कहां पर आये थे रोध तक के अंदर आये थे नेस्ट कोस्तन है दोस्तो हमारा रानी तलाब का मंदिर जिसे केलास मंदिर वे बुतेसवर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है किस बगवान से समंदित है किस समंदित है तो यह दोस्तो बगवान सीव से समंदित है किस समंदित है बगवान सीव से यहीं इसी हमारे रानी तला ना हो तो याद रखें केलास मंदिर बुदेश्वर मंदिर ये बगवान सीव की दोस्तों यहां पर पुजा की जाती है नेश कुस्तन है हमारा और यहीं पर दोस्तों एक गाना भी फरमाया गया था ठीक है यहां पर गाना भी फरमाया गया था कुछ समझ में तवारा लेकिन इतना कलियर नहीं समझ में आ रहा ठीक है क्योंकि उस टाइम जो है रानी तलाब के आसपास कोई घर थे ही नहीं ठीक है और अब तो कितना बड़ा सहर बन चुका है उसके आसपास ठीक है उस टाइम कुछ घर बगेरा नहीं थे ठीक है तो पेड सत्य में उत्तर दें महात्मा गांधी पानिपत आये थे ताकि मुसल्मान बारत ना छोड़े तो मुसल्मान बारत ना छोड़े इसलिए महात्मा गांधी पानिपत भी आये थे पर जाली है, आमारा वेदिक सब्यता के कुल कितने सतल है, वेदिक सब्यता के कुल सतलों के हम बात करें, तो राइट option B रहेगा, कुल टोटल मिला कि 300 वेदिक सब्यता के सतल है, राइट option हमारा हुज़ाता option B, next question है, अर्याना का वाहन गनताव है, वहान गनतव की दोस्तों बात करें तो option हमारा A रहेगा 231 अर्याना का वहान गनतव कितना है 231 next question है हमारा लोहारू किले का निर्मान किस ने करूआया अब हाली में मादोगडोर करनोड के किले से किले से किले से किले पूछा गया था वी रहे तो दोस्तों वह भी रहे गा और कोहांड दे दिये जाई ठीक है तो वो भी उप्शन नमारा सही रहेगे। क्योंकि कोहांड भी कहां शिते करनाल के अंदर। करनाल उप्शन भी दिया ज़ा सकता है या दोस्तो अमारा कोहांड भी उप्शन दिया जा सकता है। नेश कोशन दोस्तों रहेगा हमारा गीता का आरम किस युक्ति से होता है गीता का आरम किस युक्ति से होता है राइट ओप्सन दोस्तों सीरेगा दरत राष्टर के दवरा ठीक है गीता का आरम जो होता है वो दरत राष्टर युक्ति के दवरा होता है राइट ओप्सन हमारा उसके अंदर reply करोगे हर्याना का महिला जोपाल वाला एक मात्र गाम है उड़ाना इस कोशन है हमारा हाँ या नहीं में उतर दे क्या राज्या का ऊंट परजनन के अंदर वह सार्ज परजनन के अंदर सिर्चा में हैं हाँ या ना में उतर दे ना तो right option की बात करें तो option हमारा ह हो जाता है यह नहीं ठीक है क्या राज्या का ऊंट परजनन के अंदर और सार्ज परजनन के अंदर सिर्चा में हैं नहीं ठीक है क्योंकि सार्ज परजनन के अंदर जो है वो हमारा कहां पर सित है कुरुक्षेत्र में सित है ठीक है ऊंट परजनन के अंदर की हम बात करें तो तो सिर्षा जिले से समंदित है, लेकिन सार स्परजन के अंदर की हम बात करें, तो ये सिर्षा जिले से समंदित है, ये हमारा कुरुक शेत्तर से समंदित है, नेस्ट क्रोशन है, चालिस हाबिज का मकबरा कहां पर सित है चालिस हाबिज के मकबरे की बात करें तो जो GJU उनिवस्टी है गुरू जंबेश और उनिवस्टी उसके अंदर सित है यह हमारा 40 हाबिज का मकबरा इसार की दोस्तों हम बात करें तो 40 हाबिज का मकबरा कहां परचित है हमारा इसार में नैस कोसन है हमारा रोत्तक डिवीजन में आने वाले जिले के बारे में कौन सा कतन सत्य है रोत्तक डिवीजन के बारे में ठीक है मंदल की दोस्तों बात किये गी है कौन से रोत्तक मंदल के दिन आते हैं राइट उप्सन की बात करें तो D रहेगा, चर्की दादरी और जज़र, दोनों के दोनों जिले जो है वो रोत तक डिवीजन में आते हैं, राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन D, नेस्ट उप्सन है, हर्याना के ताज महल को किस वरस राष्टिय इमारत गोशित किया ग आता है, नेस्ट उप्सन है हमारा, राज्या के किस जिले में सरवादिक चर्च है, सबसे ज़्यादा चर्च है, राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन हमारा D रहेगा, अंबाला में, राज्या में सबसे ज़्यादा चर्च जो है, वो हर्याना के अंदर अंबाला जिले मोजार के निर्माता किस देश के निवासी थे किस अबञा रहे Receication पूछा गया है राइट, पूछान हमरा राइगा हमारा ओप्सन राजदानी है दोस्तों, तहरान ठीक है में बेनगा तिश्ट सर्च कहां पर सीत है? हर्याना में बेप्टिस्ट चर्च की दोस्तों हम बात करें तो right option हमारा डी रहेगा बिवानी हर्याना में बेप्टिस्ट चर्च एक मातर जो है वो बिवानी जिले के अंदर स्थित है next question है हर्याना का न्याय का सहर कहलाता है अरियाना का नियाए के सहर के रूप में किसे जाना जाता है स्यांधार क्यूशन मनता है 4 उप्षासन हमारा एह रहेगा یुम्ना नगर Für. युम्ना नगर के अंदर दोस्तों कलाशीर है सबसे ज़़ादा famous है सबसे ज़ादा important है वहाँ दोस्तों पाकिस्तान तक के लोग जो है वो न्याय करवाने के लिए आते थे तो इसलिए इसको अर्याना के न्याय के सहर के रूप में जाना जाता है नेस्ट क्योशन हमारा गीता के पर्थम अध्याय का क्या नाम था अब गीता के पर्थम में अध्याय की दोस्तों हम बात करें, राइट ओप्षन B रहेगा, विसादियो, गीता के पर्थम अध्याय का नाम था, विसादियो, नेस्ट कोशन बहुत शांदार कोशन है, इंपोर्टन कोशन है, माउट एवरेस्ट पर सडाई करने वाली सबसे कम की महिला, सिवांगी पाठक किस जिले से है, सबसे कम उमर की महिला है, माउट एवरेस्ट पर सडाई करने वाली, ठीक है, सिवांगी पाठक किस जिले से समंदित है, राइट ओप्षन की बात करें तो उप्षन हमारा रहेगा, सी, ये किस से समंदित है, इसार से, नेस्ट को दोस्तों रहेगा हमारा बिंडावास अबेरने के बारे में सत्यकतन है बिंडावास की दोस्तों बात कीगी है इसके बारे में कुन सा सत्यकतन है राइड ऑप्सन की बात करें ऑप्सन भी हमारा रहेगा पर्थम हरी बिंडावास अबेरने के बारे में जो है यह हमारा पर्थम है, right option की बात करें, तो option C हमारा right रहेगा, संत मीर साह की मजार, संत मीर साह की मजार पर मुमाईयों का विलेग जो है, वो उतकरन है, right option हमारा रहेगा C, और ये संत मीर साह की मजार पूछी जाए, ये कहां पर स्थित है तो यह फतेहा बाद जिले के अंदर स्थित है हर्याना में आर्य समाज के परसार की जिम्यदारी किसकी थी तो हर्याना में आर्य समाज के प्रसार की जिमेदारी थी, right option B, दीन देयाल सर्मा की, right option हमारा हो जाता है option B, पंडित दीन देयाल सर्मा, next question है हमारा, सक्सम हरियाना योजना किस वरस शुरू की गई, ऐसे ही question तो दोस्तो अचसी उठा रही है, पुराने भी और कुछ नए भी, ठीक है, अंदाज अलग है च सरकार दवारा, विश्व की 10 उंची चोटियों पर फते हांसिल करने वालों को, कितने रूपे की रासी देने का फेंसला किया है, तो right option हमारा हो जाता है option B, पांच लाग की रासी जो है, जो अरियाना सरकार दवारा, जो विश्व की 10 उंची चोटियों पर फते हांसिल उसको पांच लाग रूपे की रासी पित्रित की जाएगी, राइट उप्सन हमारा हो जाता है, उप्सन B, नेस्ट कोशन है, एक मात्र स्थान जो मंदिरों, तलाबों वह हवेलियों के लिए परसित है, एक मात्र स्थान जो तीनों चीजों में फेमस है, Right option की बात करें तो हम बात करैं है افजों है तो की दि रहेगा icate option हमारा T GRAP तो टलाबों के लिए भी फैमेस है और हेवेलियों के लिए भी फैमेस है Right option हमारा उजयता है option D Next question है Hog deer president के अंदर कहां पर सित है Hog deer president के अंदर की दोस्तों बात करें तो राइट उप्शन बी रेगा पलवल में, होग डीर परजन्न के अंदर पलवल जीले के अंदर सिद आ है, next question है हमारा, अरियाना में असोक की लाट कितनी जगह से मिली है, तो राइट उप्शन अमारा बी रेगा तीन जगह से, हर्याना में तीन जगह से असोग की लाट प्राप्त हुई है नेश कुशन बहुत श्यांदार कुशन है हर्याना के किस मंदीर की दिवारों पर गीता के सभी 18 अध्याई लिखे गई है गीता के सभी 18 के 18 अध्याई जो है वो लिखे गई है राइट उप्शन की दोस्तों हम बात करें तो उप्शन रहेगा हमारा बी बिर्ला मंदिर की दोस्तों हम बात करें हैं बिर्ला मंदिर की दिवारों पर जो है 18 के 18 दियाय लिखे गए हैं बिर्ला मंदिर दोस्तों हमारा थानेसर से समंदित है निर्मान इसका दोस्तों जुगल की शोर के दोरा करवाया गया था स्थापना वर्ष अगर पूछ ली जाए तो 1955 वर्ष के दोरान करवाया गया था 1955 वर्ष के दोरान ही डेरी जो अनुस अंधान है उसकी स्थापना की गी थी हरियाना का सबसे उंचा चर्च किस जिले में है सबसे उंचा चर्च की दोस्तों बात करें तो right option हमारा A रहेगा करनाल हरियाना का सबसे उंचा चर्च जो है वो करनाल जिले में स्टित है next question हमारा हरियाना कांग्रेश नामक पत्री का किसके दवारा रचित है जो है न सबी का जिम्मा जो होता है वो दोस्तों नगरपालिका के ऊपर होता है Right option हमारा हो जाता है option D Next question है हमारा Orient company परसीद ऊध्यो की बड़ी यूणिट स्エित है Orient company की दोस्तों बात कीए है परसीद ऊध्यो की बड़ी यूणिट कहां पर सीत है Right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा Guru Gram Jilie के अंदर औरियंट की सबसे बड़ी युनिट हरियाना के अंदर काम पर सीत है गुरु ग्राम जिनेंगे अंदर नेश कोशन है दोस्तों हमारा हरियाना विकास पार्टी जब बनी उसका चुनाव चिने क्या था जब हरियाना विकास पार्टी बनी थी तो उसका चुनाव चिने क्या था राइट ओप्सन हमारा B रहेगा लड़का और लड़की अरियाना विकास पार्टी जब स्टार्टिंग के अंदर बनी थे तो उसका सुनाव निशान था लड़का और लड़की नेश कोशन है कार विंटेज रेली समंधित जिला है कार विंटेज रेली की दोस्तों हम बात करें तो राइट ओप्सन हमारा D रहेगा गुरुग्राम पूरानी कारों का एक मेला लगता था जिसको कार विंटेज रेली के नाम से जानते हैं तो ये गुरुग्राम में इस मेले का विजन किया दाता था नेश कोसन है दुटस्तों हमारा राज्य सरकार दवारा राज्य सरकार दोजा इठारा दोजारा दवारा कितने सिरेणी mogą में फिल्म आवार्ड दिये जाएंगे दोजार इठारा के दौस्तों इठाएंगे है। मारा गाउं जग्मक गाउं योजना तो एक साथ एक साथ लाइट आती है ना तो एक साथ से एक साथ यानि एक तारीक और साथ महीने की यानि दोस्तों एक जुलाई 2015 की हम बात करें मारा गाउं जग्मक गाउं एक साथ होता है ना मारा गाउं जग्मक गाउं तो एक जुलाई 2015, right option हमारा हो जाता है, option B, परसिद मारवल चाहे उद्योग, ठीक है? ये एक अदेशी गी की मंडी भी यहां की famous है, और मारवल चाहे उद्योग भी दोस्तों यहां का ही famous है, उकलाना मंडी की दोस्तों हम बात करते हैं, मंडीयों में भी बहुत ज़्यादा फैमस है उकलाना मंडी जो है वो बहुत ज़्यादा फैमस है नेस कोशन हमारा राजनिती का चानक्या कहा जाता है राजनिती के चानक्या के रूप में चोधरी बजनलाल को जाना जाता है तो राइट ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन डी नेस कोशन हमा से मंदिरों से बहुत सारे मंदिर भी नष्ट करके इसके अंदर जो सामगीरी जो है वो यूज की गई थी इसलिए हम घूजरी महल को महत्व जादा देते नहीं नहीं है सेफाली वर्मा का समंध्ध कि स्केल से है राइट ओप्सन दोस्तों हमारा डी रेगा किर्केट से ठीक ह तो грहा है नहीं ऐसी को सबस दो बिड़िए सबस्क्राइब कर पकूल है तो दोस्तो, यह मेवाद जिले में स्टित है next question है दोस्तों हमारा उद्धे सिंग का किला कहां पर स्थित है बात की गी है उद्धे सिंग के किले की right option जो रहेगा वो option हमारा ए रहेगा कैथल में बाई उद्धे सिंग का simple question पूछा जाता है तो ये कैथल जिले के अंदर स्थित है नाइस कोसें दोस्तों रहेगा हमारा मानव रंचरना अंतराश्टिय विश्व विदैले की श्थापना की गी थी श्यांदार कोसें पूचा जाता है हमारा फृधाबाध से जुड़ा हुआ Y.M.C.E.B. किस से जुड़ा हुआ है फृधाबाध से सलारगंज गेट का निर्माण किस के द Cow расп किया गया सलारगंज Gेट की दोस्तों हम बात करें अगर कभी जाओ तो कुछ जादा देखने बड़ी चीज नहीं है, एक सिंपल सा गेट बना हुआ है, प्राचीन इंटों का, ठीक है, हमने काफी बार यहां पे देखा है, चंडिगड को बसाया जाना किसका सपना था, तो ये चाचा नहरू का सपना था, किसका सपना था, कालका उप्सन दिया जाएगा, जो हमारा राइट रहेगा, बारत समानित अरुना सपाली कांगुली का समन्द जो है, वो सकूला कालका से है, 15 जो है, 1997 वर्स के दुरान समानित किया गया था, नईस कोशन है, दोस्तों हमारा हरियाना का सिख केपिटल किसे कहा जाता है, बात नईस कोशन जो रहेगा, वो रहेगा, हमारा संथ सूर्दास किसके समकालें थे, संथ सूर्दास किसके समकालें थे, राइट अप्सन जो रहेगा, वो रहेगा, डी कोई नहीं, क्योंकि संथ सूर्दास अकबर के समकालें थे, किसके समकालें थे, अकबर के, तो इसमें वो नहीं नहीं है तो राइट ऑप्शन हमारा डी हो जाता है कोई नहीं नहीं है महीला होकी टीम की उपकतान रह चुकी दिपिका ठाकूर का संबंध है महीला होकी टीम की उपकतान रह चुकी दिपिका ठाकूर का संबंध दोस्तों युम्ना नगर से है किसे है युम्ना नगर से तो राइट ओप्शन हमारा हो जयता है ओप्शन D नाइस कोशन है दोस्तों हमारा मुगल वानिजे का परमुक के अंदर था मुगल वानिजे के परमुक के अंदर की बात करें तो राइट ओप्शन B रहेगा बिवानी मुगल वानिजे का प्रमुक के अंदर जो था वो बिवानी था नेस कोशन है हमारा अर्याणा की पर्थम कचहरी की स्थापना कहां हुई थी अर्याणा की पर्थम कचहरी की स्थापना जो हुई थी वो जजजर के अंदर हुई थी 1919 वर्स की दोरान की दोस्तों हम बात कर रहे हैं तो right option जो रहेगा वो रहेगा option अमारा B next question है दोस्तों हमारा राज्य के पर्थम गेर कांगरेशी मुख्या मंतरी राव विरेंदर सिंग की पार्टी का क्या नाम था राज्य के पर्थम गेर कांगरेशी जो मुख्या मंतरी राव विरेंदर सिंग जी थे इनकी पार्टी का नाम था हरियाना विसाल पार्टी next question है हमारा बार्मी स्तापदी में कहां पर एक तलवार निर्मान की फेक्टरी लगाई गी थी तो ये question repeated भी कह सकते हैं खेके तो ये अंसी के अंदर लगाई थी next को सतने हैं दोस्तों हमारा sona के किल्य का निर्मान की लेकर कैं किसने करवाए sona के किल्य के निर्मान की दोस्तों यहां पर बात करें तो right option जो रहेगा वो रहेगा option हमारा कर बी राजा जवाहर सिंग के दवारा राजा जवार सिंग के दवारा ये बर्दपूर के राजा थे 18 स्ताबदी में दोस्तों सोना के किले का किले के सारे के सारे जितने भी किले हैं उनके निर्मान करता आमने इस वीडियो में इसलिए डले हैं क्योंकि पिछले कॉंस्टेबल के एक्जाम में आपने देखा होगा जो अमादोगड का किले है उसके निर्मान करता के रूप में क्योंसन पूछा गया था तो राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन भी राजा जवाहर सिंग ठीक है ये बर्दपूर के राजा थे 18 स्ताबदी के अंदर दोस्तों इस जोना के किले का निर्मान करुआ गया और सिरीराम सर्मा के तीन ही रचना सबसे ज़्यादा फेमिस हैं हरियाना का इतियास घरिणा नावरतन और हरियाना तिलग तीनों ही तीनों रचना एकजाम में क्योंसन पूछा जा जा चुका है नारनोल के साइंबोर्ड का दूसरा अन्य Naam भी है किस नाम से जाना जाता है तो उसको चौर गुबंद के नाम से जाना जाता है राइट ओप्सन की दोस्तो हम बात करें तो ओप्सन रहेगा हमारा उद्य बान हस के दोरा ही तो पूचा जा चुक है ये पूचा जा चुक है जो जो पूचा है है क्ई बारवीं स्ताबदी के पूरुन बक्त को किस नाम से जाना जाता है तो चोरंगी नात के नाम जादा चुरंगिनात और मस्तनात अस्थल बहुर से दोस्तों इनका इतियास जुड़ा हुआ है और सबसे ज़्यादा बार रिपीटीड के उस्तों जो रहे हैं वो इनी से ही समदित रहे हैं नाइस कोशन है दोस्तों हमारा बिवानी और मेंदरगड किस वर्स NCR में सामिल किये गए राव तुला राम का मकबरा कहां पर सित है राइट अप्शन सी रहेगा काबूल में राव तुला राव का मकबरा जो है वो काबूल के अंदर सित है नाइस कोशन हमारा राजनीती के विसम पिता मा के रूप में किसे जाना जाता है राइट अप्शन हमारा रहेगा और चोदरी देविलाल को राजनीती के विसम पिता मा के रूप में जाना जाता है नेस्ट क्योशन दोस्तों रहेगा एक एंट एक रूपया बसा सहर है एक एंट एक रूपया के नारे पर बसा सहर है बात करें दोस्तों अगरोवा की अगरोवा पर भी दोस्तों एक नक्षत्तर बाटी का विक्षित की की है जिसको हर्बल पारक के रूप में भी जाना है वो भी हमारी अगर्वा दाम से ही मिली है अगर्वा दाम दोस्तों देखने लाइक है एक तारा बाबा की कुटिया है फेमस सिर्शा के अंदर और एक अगर्वा दाम है ठीक है बहुत ज्यादा फेमस है यहां पे गुफा बनी हुई यह अंदर ठीक है तो कभी जाओ देखन या बलवगड या दोस्तों बहदुरगड आपको reply comment box के अंदर इसका answer करना है वैसे मैंने hint दे दिया है ड्रोप सिंचाई योजना के जनक के रूप में जाना जाता है पानी की बहुत ज्यादा किल्दत थी बिवानी की साइड तो उस टाइम सिंचाई का संचालन किया गया था किस के दोरा चोदरी बंसिलाल के दोरा next question है हमारा कौन से काल के दौरान हमें लिखित सक्षे मिला जिसे पढ़ा भी गया किस काल के दौरा किस काल में तो एतिहासिक काल के दौरान जो है हमें कुछ ऐसे सक्षे मिले ठीक है जो लिखित सक्षे थे उनको पढ़ा भी गया था तो राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन B नेक्स्ट है हमारा निमल में से railway line नहीं है railway line ठीक है मिटर गेज रेलवे लाइन है ब्रोड गेज भी है, नेरो गेज भी है लेकिन ग्रोड गेज नाम कोई भी railway line नहीं है ठीक है, मिटर गेज, ब्रोड गेज, नेरो गेज, ये सभी railway line के नाम है, लेकिन ग्रोड गेज नाम की कोई भी railway line नहीं है, नेस्ट चोचन है, बागर का सेर के रूप में किसे कहा जाता है, बागर का सेर, चोदरी विरेंदर सिंग को जो है, इस नाम से जाना जाता है, बागर अमारा एर हेगा गुरुग्राम में और जो दोस्तो गुरुग्राम में Kingdom of Dreams है उसी को ही बारत का पहला लाइव मनोरंजिन स्थल के रूप में जाना दाता है Kingdom of Dreams और गुरुग्राम जिले के अंदर दोस्तो ये सित है बहुत श्यांदार बना हुआ है कभी जाओ तो देख के रहा हर्याना के अंदर कहने का मतलब जितने भी प्रेटन स्थल बने हुए है तो देख के जुरूर आए कम से कम हमें पता होना चीए कि ये Kingdom of Dreams है ये सलारगंज गेट है ये दारा बाबा के कुटिया है अब हर्याना के अंदर गुमे नहीं तो कोई मजे वाली बात नहीं है तो अत्यांत अधिक समरिद भूमी हर्याना का अर्थ है राइट उप्सन मारा बी देगा बहुत दानिक है इसका अर्थ है बहुत दानिक है या बहुत दानिक है क्या अर्थ है अत्यांत अधिक शमरिद भूमी उल्टा भी पूछ लिया जाता है कई बार हेमु रिवाड साजकता वह है व्यपार करता था तो वह किस चीज़ का व्यपारी था तो वो नमक का व्यपारी था हेमु फतेय चंद के नाम से, जिसको अलग अलग नाम से, इकदार नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता था, खिजर खां किसका सेनेपती था, जो सन पूछा गया है, खिजर खां किसका सेनेपती था, तो ये तेमूर लंका सेनेपती था, कि जर्कां किसे का सयनेपति था तयमुर्लंका next question है send pipers thal संबन किस जले से है send pipers thal का संबन किस जले से है right option जो रहेगा वो हमारा d रहेगा रेवाडी से send pipers thal का संबन जो है वो रेवाडी जिले से थै next question है हमारा किस verse गुड़ गाओं का नाम बदल कर का नाम बदल कर जो है गुरू गराम रखा गया था नेश कोसन बहुत चांदर कोसन है निमलिक में से सहाबाद से समन्दित है यहां कोसन उठाया गया है सहाबाद से समन्दित तो यह सभी के सभी जो है उपक सभी रानी रामपाल बलदेव संदीप सिंग यह सभी के सभी जो है ये सहाबाद से ही सबन नित है नैस कोशन है दोस्तों हमारा अंजाना पत्रीका अंजाना पत्रीका का सम्मन है राइट अप्शन की बात करें तो अप्शन B रहेगा पेहोवा से अंजाना पत्रीका का सम्मन किसे है पेहोवा से नेश कोशन है हमारा कुरुक्षेत्र विश्व विजयले की शुरुवात हुई केवल हिंदी से केवल पंजाबी से संस्कृत हिंदी दोनी से या दोस्तों केवल संस्कृत से तो राइट ऑप्षन की बात करनें तो ऑप्षन हमारा D रहेगा केवल संस्कृत से केवल संस्कृत स से राजा नहार सिंग के किले का कारिया फूरा किस ने करवाया यहाँ पूरा नेक्स है दोस्तों हमारा सितला माता मंदिर किस वास्तुकला की सरेणी में बना है सितला माता मंदिर जो है दोस्तों वो रजस्थान रजस्थानी वास्तुकला की सरेणी में बना हुआ है तो राइट ओप्सन हमारा हो जाता है ओप्सन बी नेश कोशन है हरियाना में संगीत किस स्ताब्दी से आया किस स्ताब्दी में संगीत हरियाना के अंदर आया राइट उप्शन की बात करें तो उप्शन B हमारा राइट रहेगा दूसरी स्थाब्दी, हरियाना में संगीत जो है वो दूसरी स्थाब्दी के दोरान आया था, नैसे कोशन है दोस्तों हमारा पूरे भारत वर्स में, पूरे भारत वर्स में परसिद स्थल है, पूरे भारत वर्स की दोस्तों हम बात करें, तो सभी के सभी जो है, उपरोग सभ लोग है ये जो है पूरे भारट वराष के अंदर फेमस है और जो लिबर्टी सूज है ये तो वीदेश हो के अंदर इपना कि इंडिया के अंदर इसके सूज कम प्रेंच बासा का समझा बजट किस बासा का समझ है फ्रेंच बासा का क्या दोस्तों हमारा किस सविदान से सदन के तहट हर्याणा राज्या अलग बनाए गया राइट ऑपनारा रहीगा C Next question है, नगरिये सासन परणाली को किस संसोधन के तहत दरजा मिला? नगरिये सासन परणाली की दोस्तों बात की गिए और डिक्टो लाइन में क्योंचन, दोस्तों एक्जाम में ये पूछा भी जा चुका है. Right option की हम बात करें तो option हमारा B रहेगा चुहेतरवें. चुहेतरवें साविदान संसोधन के तहत जो है नगरिये सासन परणाली को दरजा मिला था. Right option हमारा उजयता option B. Next question है दोस्तों हमारा, अपनी बेटी अपना दन योजना किस से समंदित है? Next question है दोस्तों हमारा, हर्याणा में सबसे पूराना गुर्कुल कहां पर स्थित है? सबसे पुराने गुर्कुल की दोस्तों बात करें तो जजजर जिले के अंदर हरियाना के अंदर सबसे पुराना गुर्कुल स्थित है राइट ओप्शन हमारा हो जाता है ओप्शन B नेस्ट कोशन है चोदरी देविलाल स्पोर्स कॉंपलेक्स कहां पर स्थित है चोदरी देविलाल स्पोर्स कॉंपलेक्स की दोस्तों बात करें राइट ओप्सन डीर हेगा पंचकूला जिले में हरियाणा में चोदरी देविलाल स्पोर्स कॉंपलेक्स हो है वो पंचकूला जिले के अंदर स्टिथ है नेस्ट क्योशन है दोस्तों हमारा फुटवीयर पारा खरियाना में कहां सिता है ये क्योस्तों दोस्तों एक्जाम में पूछा भी जा चुका है ये हमारा कहां सिता है खरकोदा में next है दोस्तों हमारा सत्रियों दवारा नव दू के आगमन से पहले रातरी में किया जाने वाला निर्त है स्तिरियों के दवारा जो नव अदू के आगमन से पहले जो निर्ते किया जाता है सेम डिटू लाइन में क्योशन दोस्तों पूचा जा चुका है तो राइट उपसन हमारा सी रहेगा खोडिये निर्ते है बोर सेदान दोस्तो परजनन के अंदर से समन्दित है, मगर मच परजनन के अंदर यहां परश्थित है, कुरुक्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, राइट उप्षन हमारा उजयता उप्षन B, पाचरंग का अचार, यहने दोस्तो पचरंगा अचार, पाचरंग का अचार भी कह स्टित है तो यह कहां पर्स्थित है तो ये दोस्तों हमारा राई अप्शिंसम्राल बत्र पट्रंग्ग चो उप सवन्दी संगराले जहां संस्कृत है वो 오른 defense यहां उप्शिंदunky राजा हेमचंदर सेनिक के रूप में सबसे पहले किसकी सेना में बरती हुए थे राजा हेमचंदर की सेनिक के रूप में सबसे पहले किसकी सेना में बरती हुए राइट ओप्षन की बात करें तो ओप्षन हमारा रहेगा D. आदिल सा की सेना में सबसे पहले राजा ह्यम जंदर सेनिक के रूप में बरती हुए थे Next question है गुरू ग्राम में अरावली पहाड़ी फेली हुई है गुरू ग्राम की दोस्टो बात कीगी है अरावली पहाड़ी फेली हुई है तो right option हमारा B रहेगा सरवादिक सतर पर गुरू गराम में अरावली की पाहडियां जो है फुफेली हुई है next question है इसार प्रयावण नेले की स्थापना कब की गी right option हमारा C रहेगा 1997 बरस के दोराण 1997 बरस के दोराण बात कीगे दोस्तों बादसापूर के किले की बादसापूर का किला हमारा गुरू गराम जिले में स्थीत है तोहाँ पर सित है गुरू गराम जिले में right option हमारा हो जैता है option C next question हमारा मेंदरगड के किले का निर्मान की स्थापदी में हुआ था तो ये हमने just question cover किया था और बार-बार एक्जाम में पूचा भी गया है त्यात्या टोपे से जुड़ा हुआ किला सबसे ज़्यादा बार एक्जाम में पूचा गया है तो सत्तरवी स्तापदिम के अंदुरान जो है मेंदरगड के लिए का निर्मान हुआ था राइट उप्चन की बात करें तो उप्चन रहेगा हमारा बी मीरपूर दोस्तों वेसे एक पतियावाद में भी है मीरपूर थीक है लेकिन ये रेवाडी की यहां पर बात कीगई राजा हेम संदर विक्रमादीते की खंट पीड जो है मीरपूर रेवाडी में स्थाफिद की गई गई गुजरी महल को काल का ताज महल किस काल का ताज महल का जाता है तो सल्तनत का ताज महल गुजरी महल को कहा जाता है गुजरी महल को सल्तनत काल का ताज महल के रूप में भी जाना जाता है नेश कोशन है दोस्तों हमारा हार्टोन का मुखहले स्थित है हलका से कोशन है स्यांदार कोशन मनता है हमारा राइट ओप्षन की बात करें तो ओप्षन हमारा रहेगा C, गुरू ग्राम हार्टोन का मुखहले कहां पर स्थित है गुरुग्राम दी, नाश कोषन है दोस्तों हमारा हरियाना में चंदर कूप तलाब स्थित है। सित है बाल में मुख पर्थम के रूप में जिसको दाना दाता है तो यह सार में सित है किस देश की मदद से हरियाणा में गलोबल पारक स्थापित किया गया किस देश के मदद से या किस देश के सियोग से हरियाणा में गलोबल पारक स्थापित किया गया राइट ऑप्सन की ब गया बूरूग्राम में क्या किया गया favourite? गलोबल पर्क ल initiatives कोसना हमाँいや अमारा हर्याना का सब से निचlor डरका पार्याना का सबीस्टर का सबसे कहा यहां पर अनकाई दलडल पाया जाता है ने कोसना मारा हर्याना में मरुष्तलियवन सरवादिक पाई जाते हैं हरियाना में कहांपर सुसक मुरुष्दलियावन सरवाधिक पाय जाते हैं तो महनदर गड में हरियाना के अंदर सुसक मुरुष्दलियावन सबसे ज़्यादा पाय जाते हैं यमना नगर वर्तमान के आकड़े अगर देखें तो सबसे ज़्यदा जो सब जिवतपादन होती है वो यमना नगर के अंदर होती है नेस्ट कोशन है हमारा हर्याना के सबसे पुरानी पत्रीका का समंद है सबसे पुरानी पत्रीका का नाम पूछा जाए तो सोध पत्रीका है क्या है सोध पत्रीका किस से समंदित है तो ये रिवाडी से समंदित है तो राइट अप्सन मारा हो जाता अप्सन ए नेस्ट कोशन है तावडू रियासत नू प्राचीन काल में कहां परस्थी तो राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन रहेगा हमारा ए गुरू ग्राम तावडू रियासत जो है वो नू जो है वो प्राचीन काल में किस के अंतरकति या किस शेतर के दिन आती थी किस शेतर के दिनकारे रथ थी तो ये गुरुगराम श्यत्र के दिनकारे रथ थी नेश कोशन है हमारा लाड इर्वीन को मारने के लिए बम किसने बनाया था बहुत ही अच्छा कोशन बनता है तो वेदराम के दवरा चीक है वेदराम वेद लेखराम के दवरा जो है ये लाड इर्वीन को संख्या ऐसुब मानी जाती थी सुब और ऐसुब सारे के सारे जरूर पढ़ के जाएंग वार यहां से भी क्योशन पूछे जाते हैं तीन तेरा होना या तीन तेरा ये तीन तेरा ऐसे अंक है जो असुब के तोर में जाने जाते हैं तो राइट उप्शन मारा हो जाता है उप्शन B, नेस्ट कोशन है, अमरिद सर का गोल्डन टेंपल हरियाना में स्थित है, जिसको राणी तलाब भी कहा जाता है, बुतेश और महल के रूप में भी जाना जाता है, जिसके अंदर बगवान सीव की पूजा की जाती है, बहुत कोंस्टेबल के एक्जाम में दोस्तो नदियों से रिलेटेड जो है, फाइनली है, क्योशन पूछा ही जाएगा, ठीक है, या तो अरावली पहाडी के नदियां पूछी जाएगी, या सिवाली पहाडी के नदियां पूछी जाएगी, नेस्ट कोशन दोस्तो रहेगा हमारा खरबा गोल्फ कोर्स कहां पर स्थित है खरबा गोल्फ कोर्स दोस्तो राइड ओप्शन जो रहेगा मारा सी रहेगा अंबाला के अंदर स्थित है एक दोस्तो खरबा गोल्फ कोर्स स्टेडियम है वो अलग है यह अलग है दोनों को दोनों को सन एक दूसरे से अलग है बिहाली एक तो दूस्तो बाहोली है बाहोली तेल सोदकार खाने के लिए पहमेस है पानी पत से चुड़ा हुआ है और जो ये बिहाली है ये दूस्तो तामबे की सबसे बड़ी खान है यहां पर क्या है तामबे की सबसे बड़ी खान है तो यहां से भी कोशन हो सकता ह पूछ लिया जाई, नेश्ट कोशन है दोस्तों, हमारा पांच परवेश दोवारों का सहर कहलाता है, पांच परवेश दोवारों के सहर के रूप में हासी को कहा जाता है, किसको कहा जाता है, हासी को, राइट अप्सन हमारा हो जाता है, अप्सन डी, नेश्ट कोशन हमारा, के सतल में लियां तो और District Sh mogę she is useful content in my नेन में से पूर्टगाली में बना स्थल है निमन में से पूर्टगाली सेली में कौन सा स्थल बना हुआ है रा स्थ्ल टे CT की बात करें लिया स्स्थल का रहे जो ठील से रेगा है कहां परस्तित है डबवाली में नाइस कोशन दोस्तों हमारा रहेगा बुढ़ापा पैंसन कितने रूपे से सुरू की गई थी नहीं दोस्तों को सारे के सारे कवर करवा दिये हैं बुडापा पैंशन की शुरुवात कब हुई थी 7 जून 1987 वर्स के दुरान ठीक है और सबसे पहले जो बुडापा पैंशन दे गई थी वो 100 रुपे दे गई थी कितने रुपे 100 वर्स दे गई थी उसके बाद दोस्तों क्या पिर दोस्तों 1991 के अंदर पहली बार ठीक है 100 रुपे से बढ़ा कर कितने रुपे की थी 200 रुपे यहां से भी किसोन उठाया जाता है नेक्स कोशन है राज्य में किस जिले की सुराई राष्टिय स्तर पर परशिद है शुराई पूची गही है राष्टिय स्तर पर जोगी शेड की तुराई परशित है राष्ट ओप्सन रहे गा और लेगा और जिले के रहने वाले हैं राइट ओप्सन की बात करें तो अप्सन रहेगा आँरूस सी शिर्श्रा सिक परशिद होकी की लाड़ी शरदार सिंग जो है इन से रिलेटर क्योशन एक्जाम में उठाया भी जा चुका है तो option C जो रहेगा वो हमारा right देगा सिर्षा से राज्या का सरवादिक नमक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है ये भी अच्छा question मनता है ठीक है नमक उत्पादन से रिलेटर वी क्योशन कई बार एक्जाम में देखे गए है right option हमारा B रहेगा option no no में वाद की हम दोस्तों बात कर रहे है next है दोस्तों हमारा राज्या में बाल विवाव में पर्थम जिला है तो बाल विवाव में पर्थम जिला कौन सा है हमारा no है same ठीक है नमक की बात करें बाल विवाव की दोस्तों हम बात करें तो no रहेगा next question है दोस्तों हमारा राज्य में कृत्रिम अंग के अंदर की स्थापना कहां पर की गई है कृत्रिम अंग निर्मान के अंदर की स्थापना जो इंदर की गई है right option हो जाता है option a फ्रीदाबाद की हम बात करणा है next question हमरा सेख तेव का वस्त्विक नाम क्या था सेख तेव के वस्त्विक नाम की दोस्तों बात यहां पकी गई है तो ईनका नाम जो था बार्मी स्थाब्दी में तरावडी दुरुक का निर्मान किसी ने करवाया था? क्योंसन पूचा गया है, बार्मी स्थाब्दी में तरावडी दुरुक का निर्मान किसी ने करवाया था? राइट अप्शन हमारा रहेगा, प्रति राद चुहान के दवारा बार्मी स्थाब् और मूग बादिर एम वानी विकलांग के अंदर जो है ये दोस्तो हमारा करनाल जी ले के अंदर से थे ये नव निर्मित भी इसको हम कह सकते हैं ये अभी हाली में नया बनाया हुआ है ठीक है तो राइट अप्सन हमारा ओजैगा ओप्सन बी नेस कोशन है हमारा ओरंग जेब के पुत्तर आजम का जनम स्थान है औरंग जेब के पुत्तर आजम का जनम स्थान है राइट अप्सन बी रहेगा तराइन औरंग जेब के पुत्तर आजम का जनम स्थान है तराइन नेस कोशन हमारा गोगा जी ने एक हजार चोबिस में किस सासक के विरुद यूद लड़ा खाला धाए लिए और उता है फेफिषी गोपियों वाला गुर्दवारा की मिए स्ञानदर नियुक्र म SANDOW के च具श्पाल वाला गाउं के नाम से जिसको जाना जाता है दो रूड कीम हमिन बात कर रहे हैं और उक्रिट नेश्ट हार। दोस्तों हुआरा एकलव्य का एक मातर मंदिर राज्य की किस गाउं में इस्तित है? एकलव्य का एक मातर मंदिर जो है ये खांडसा गराम में इस्तित है? काँ परसित है? खांड सा गराम में, right option हमारा हो जाता है option D, next question है, राज्य की पस्चमी शीमा परस्तित अंतिम गाउं है, तो सोटाला गाउं की दोस्तों हम बात करने हैं, जो सबसे अंतिम शीमा के अंदर पस्चमी गाउं इसको हम कह सकते हैं, right option हो जाता है हमारा option C, next है दोस दोस्तों हमारा राज्या का पहला वाइफाई गाउं है वाइफाई गाउं की दोस्तों बात करें तो जुगलान के हम बात करने हैं जुगलान गाउं किसके अदेन आता है इसार जिले के अदर मुकलान जुगलान ये दोस्तों किसके अदेन आते हैं इसार के अदेन आते हैं न इसलिए लोग इनको देखने आते हैं बहुत पराचीन मिट्टी के बने हुए जो है हमारी रसोही के समान है या दोस्तों बहुत सारी मिट्टी की चीज़े बनी हुई है अगर यहां भी आप नहीं गए तो एक बार देखके जरूर आईएगा तो इसका राइट ऑप्षन हमार जो होती है वो मिट्टी की लगती है तो इसी ट्रिक के साथ हमने जो है कवर भी कर रखाया योधेगन राज्य की मोहरें राज्य के किस गाउं से मिली है योधेगन राज्य की मोहरें जो है किस गाउं से मिली है राइट ऑप्षन नमारा बी रहेगा नोरंगाबाद और नोर गर राज्य की मोहरें जो है वो नोरंगाबाद बिवानी से मिली है next question है पस्वों का सबसे बड़ा मेला राज्य के किस गाउं में लगता है पस्व都etically का सबसे बड़ा मेला जहाजगर्ध की दोस्तों нам बात कर रहे हैं पस्वों का सबसे बड़ा मेला जो है वो जहाजगड में लगता है नेश कोसन है हमारा खरोष्टी अभिलेक में निमलिक्ष में से जानकारी मिलती है खरोष्टी अभिलेक के अगर आप देखोगे तो उसके अंदर दोस्तों बड़े पेमाने पर तलाब की जानकारी मिलती है नेस्कोंसन है दोस्तों हमारा देशका परतम परेयटक विशस विध्य देले खोला गया तो यह दोस्तों वाइएक से समन्दित जो हम बार-बार क्योसन करते आएं तो राइट उप्शन जो रहेगा वो हमारा एड़ेगा फरीदाबाद अर्याना में जग्दीश, संदर, बशू, विग्या, नेम परत्योगि की विशोवी देली फरीदाबाद जिले के अंदर स्थित है नाइस कोचन दोस्तों रहेगा एगरी कल्चर म्यूजियम कहां पर स्थित है एगरी कल्चर म्यूजियम की दोस्तों बात करें तो right option हमारा D रहेगा हिसार में, एगरी कल्चर म्यूजियम जो है हिसार जिले में स्थित है, next question है पुरसोत्तम पारक, हरसवर्दन पारक और तपोवन पारक, तीसरा कौन सा हो जाता है हमारा तपोवन पारक, ये सभी के सभी जो है ये कुरुक्षेतर जिले में स्थित है, right option हो जाता है हमारा option B, next question है तो हमारा सहरों के विकास से जुड़ी योजना है, सहरों के विकास से जुड़ी हुई कौन सी योजना है, right option की बात करें तो option हमारा B रहेगा, मंगल विकास योजना, मंगल विकास योजना किसे सम समदित है सहरों के विकास से नेस कोस्तन है दोस्तों हमारा विसो का सबसे बड़ा हुका रखा गया है तो दोस्तों ये कुरुख सेतर संगराल्य में रखा गया है विसो का सबसे बड़ा हुका कहां पर रखा गया है कुरुख सेतर संगराल्य में नेस कोस्तन हमारा तोपरा के हर्याना की जानकारी मिलती है तो पर अबिल एक दोस्तों हम बात करें तो हर्याना के इतिहास की जानकारी मिलती है तो पर अबिलेक next question है हरियाना में Asian Panthers उद्योग हरियाना में Asian Panthers उद्योग कहां पर स्थित है right option की बात करें तो option है हमारा A रोत तक दिले में स्थित है मोट आंदोलन के प्रनेता के रूप में किसे कहा जाता है या किसे जाना जाता है अच्छा question मनता है राइट option जो रहेगा वो हमारा A रहेगा बगत फूल शिंग को मोट आंदोलन के प्रनेता के रूप में जाना जाता है राइट option क्या हो जाता है हमारा option A सेट्नर्ज सिंह की हवेली कहां पर स्थित है ये भी शांदार कोशन मनता है राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन C, रोत्क में, सेटनस सिंग की हवेली कहां पर सित है रोत्क चिले में, नेस कोशन है दोस्तों हमारा, राज्या का एक मातर आंचलिक संगराले की बात कीगी है, बात करें दोस्तों, जोर्थोम से समंदित जहाज कोठी की, ठीक है, त ठेट इंदी में वाणियों के निर्माता किन्हे माना जाता है। राइट उप्षन की बात करें तो उप्षन हमारा B रहेगा बाबा मस्तनात को। ठेट इंदी में वाणियों के निर्माता के रूप में बाबा मस्तनात को जाना जाता है। राट अप्षन हमारा हो जाता है Always option B, दांडी मार्च अभियान में हरियाना के कितने ब्यक्ति सामिल थे बहुत ही अच्छा क्यूशन मनता है, सिरफ एक ब्यक्ती दांडी मार्च में सामिल थे, नाम था इनका लाला सुरुजबान जो हम इसी वीडियो के क्यूशन में कर चुक वेदिक सब्वेता का पालना कहा जाता है, राइट उप्षन हमारा D रहेगा कुरुक्षेत्र को, कुरुक्षेत्र को वेदिक सब्वेता के पालना के रूप में जाना जाता है, नेस्ट कोशन है दोस्तों हमारा किस इमारत का निर्मान अकबरी स्टाइल में है, किस इमारत का निर्मान अकबरी स्टाइल में है राइट उप्षन जो रहेगा वो उप्षन डी रहेगा चनेटी का स्टूप जो है दोस्तों ये किस के स्टाइल में है अकबरी के स्टाइल नेस क्योशन है हमारा परसिद सर्वेश्वर महादेव मंदिर जो कुरुक्षेत्र में स्थित है उसके निर्माता है मंदिर के निर्माता के रूप में हम बात करें तो बाबा सवरुननात रियाना के जो सबसे फेमस मंदिर है सरवेश्वर महादेव मंदिर जो कुरुक्षेत्र में स्थित है इसका निर्मान जो है बाबा सवरुननात के दवरा करवाया गया था इसकोशन है दोस्तों हमारा अलबुरूनी की पुस्तक किताब उलहिंद में रज्य के किस सरोवर का वर्णन है अलबुरूनी की पुस्तक किताब उलहिंद में रज्य के किस सरोवर का वर्णन है नेस कोशन है हर्याना का ताउ संगराले के दोस्तों बात करें तो राइट ओक्षन हमारा D रहेगा सिर्सा और ये किस से समनित है तो ताउ देविलाल से समनित है ठीक है ताउ देविलाल समार के रूप में भी इसको जाना जाता है या ताउ संगराले के रूप में भी जोस्तो एट पर बना हुआ, एट पर ये बना हुआ है, ठीकर, दवार का इस्प्रेस पर, राइट ओप्सन हमारा जाता है, ओप्सन D, हर्याना में फूलों की मंडी किस देश के सियोग से स्तापित कीगी, तो फूलों की मंडी जो है, राइट ओप्सन जो रहेगा, वो हमारा ओप्सन D रहेगा नीदर लेंड के सियोग से गुरू ग्राम में हरियाना में पूलों की मंडी किस देश के सियोग से शुरू की गी तो नीदर लेंड के सियोग से कहां पर सुरू की गी तो गुरू ग्राम में शुरू की कहां पर गुरू ग्राम में नेश कोसन है हमारा हरियाना का जीलो कि वोलिका सर्वादी की योगदान है। सुछ में तो कुछ जो बोली है इसका सब्से जादा जो है आह salary możliopedia में विजली की बसों का निर्मान होता है। right option और रहेगा Belle would pulley और not рукsemic. खेल पुरुषकार है हरियाना का सर्वोच खेल पुरुषकार है राइट ऑक्षन हमारा ए रहेगा बीम पुरुषकार की हम बात कर रहे हैं हरियाना का सर्वोच खेल पुरुषकार है नैस को सना है दोस्तों हमारा हरियाना में सूरिया जील कहां पर सित है सूरिया जील की बात पर्मुख बक्ति निर्थय कौन सा है तो राइट ओप्शन हमारा बी रहेगा चोपाया और यह क्योशन दोस्तों एक्जाम में पूछा भी जा चुका है और एक्जाम में दोस्तों सेम डिटो लाइन में यह क्योशन पूछा जा चुका है गोवर्दन योजना किसे समद्धि भी राइट ओप्शन की बात करें तो बी हमारा राइट रहेगा खादवय क्यांस से गौर्दन योजना का समद्धि के से था खादवय गयंस नेश्ड़ नमारा निम्मन में से पंस्कूला में स्थित नहीं यहां दोस्तों फिर नहीं है क्योशन उठाया गया है राइट हमारा हो जाता है option c next question है हमारा हर्याना के पर्थम व्यक्ति जो के अंदर सरकार में परिवहन मंत्री रहे जो के अंदर सरकार में परिवहन मंत्री रहे तो यह राइट ऑप्सन के बात करें तो option c रहेगा चोधरी बंसिलाल चोधरी बंसिलाल जी जो थे वो पर्थम व्यक्ति ऐसे जो थे जो केंदर सरकार में पुरिवेन मंतरी रहे थे Next question है हरियाना का वहाँ निरिक्षन परमानन के अंदर कहां पर सित है तो ये right option हमारा बी रहेगा रोतक में हरियाना का वहाँ निरिक्षन परमानन के अंदर जो है रोतक के अंदर सित है Next question है हरियाना राजे के अधिकांज मंदिर किस से लिके बने हुए है अच्छा क्योशन है और हम ये क्योशन पहले भी कर चुके हैं तो ये पंचायतन से लिके बने हुए है अरियाना राजे के ज़्यादातर मंदिर जो है ये किस से लिके बने हुए है तो ये पंचायतन से लिके ब लगबग 258 फलेट जो है का निर्मान इसके अंतरगत करवाया जाएगा जिसको ट्रम्प टावर के रूप में जाना जाएगा इस कुछन हमारा निमन में से इंगलेंड कंटेनर की स्थापना की इंगलेंड कंटेनर की बात करें तो राइट अप्शन हमारा डी रहेगा ठीक है सभी क्योंकि दोस्तों इंगलेंड कंटेनर की सभी यूनिट जो है परिदवाद में भी है पानिपत में भी है और रिवाडी में लेकिन रिवाडी अगर अलग से उप्शन दिया जाए तो वो सबसे पहले सभी उप्शन दिया जाता है परिदवार और पानिपत देके तो व पहिचान प्त्तप्तर जोजना जिसको PP बोला जाता है ठीक है refusing से snakes अंदार मनता है हाली में कहां पर इस्कौन मंदिर का निर्माण हुआ स्कौन मंदिर की दोस्तों बात करें तो राइड UPώνा जाता है बहाद मर्हारीणा में हाली में इसिप फिल्म पॉलीसी कहां लौच की गई? हरियाणा की फिल्म पॉलीसी गुरूगराम में लौच की गई? कहाँ पर? गुरूगराम में. नेश्ट क्योशन है दोस्तो हमारा महाबार्त का यूद जीतने पर पांड़ों ने राज्य के किस मंदिर में गोड़े अर्पित किये है, शानदार क्योंचन मनता है, राइट OPCON की बात करें तो बदर काली मंदिर की हम बात कर रहे हैं, जहां पर महा बारत का युद् permet जीदने के बाद प yemड़ों ने बद्दर काली मंदिर में जो है गोडे अर्पित किये तो रियाना के परसिद नाटक कार है रियाना के परसिद नाटक कार है रियाना के बात करें तो अप्शन B रहेगा हमारा सवदेश दिपक रियाना के परसिद नाटक कार है सवदेश दिपक नेस कोशन है अमारा बारतिय विचारदारा की जनम सतली किसे कहा जाता है बारतिय विचारदारा की जनम सतली की बात करें तो राइट ऑप्षन हमारा डी रहेगा पुरक्षेत्तर को बारतिय विचारदारा की जनम सतली यह दोस्तों आमने एक क्योशन और किया था अगर आपक क vary तो सत्य मेव पूरम सत्य मेव अपूरम को कहा जाता है अलग अलग option झिया जाते हैं या कई बार question कमा देती है तीक है हमेen question आता तो है लेकिन हम थोड़ा सा छी हो जाते हैं राजा में गोगा पीर को किस रक्षक देवता मना जाता है तो तो सरभ का ध피र में गोगा पीर जो है वो सरभ का जो है रक्षक देवता के रूप में इसको चाना जाता है Next question है हमारा राज्य के किस गाउं में फुल डोल वे बजर की वोली पसिद है राज्या में गोगा पीर जो है वो सरब का रक्षक देवता के रूप में इसको जाना जाता है राज्या के किस गाउं में फुल डोल वजर की होली पसिद है राइट ओप्सन की बात करें तो ओप्सन महारा रहेगा बंचारी की हम बात करें है नेस्ट क्योशन है हमारा हरियाना में देशी पहलियों को कहा जाता है देशी पहलियों को क्या कहा जाता है अरियाना के अंदर बुजावते हैं ठीक है हरियाना में देशी पहलियों को किस नाम से जाना जाता है बुजावतों के नाम से नेस्ट कोसन है हमारा मुगल गार्डन से समन्दित कथन सत्या है बात किये कि दूस्तों मुगल गार्डन से समन्दित कथन सत्या कौन सा है राइट ओप्सन की हम बात करें तो ओप्सन रहेगा हमारा D उपरोक्त सभी निर्मान सतर्वी स्ताब्दी में निर्मान फिदाई खां स्थेल पंश कुला तो right option हमारा हो जाता है option D उपरोक्त सभी next question है हमारा राज्य में इंदोरी का किला स्थित है राज्य में इंदोरी के किले की बात करें तो में वाद के अंदर सित है right option हो जाता है हमारा option B next question है हमारा चोदरी कांसी राम की हवेली कहां पर सित है तो इसी का भी right option हमारा option B हो जाता है पलवल के अंदर चोदरी कांसी राम के हवैली कहां परस्थ है पलवल में next question है गाउं में अदीती ने सूरिय बगवान को जनम देकर तपस्या की थी तो right option की बात करें तो option है हमारा D अमीन, अमील की हम बात कर रहे हैं अमीन गाउं में अदीती ने सूरिय बगवान को जनम देकर क्या की थी तपस्या की थी right option हमारा हो जाता है option D राज्य का एक मातर अमर बलिदानी इनकलाब मंदिर कहां पर स्थी थै तो ये एक मातर इनकलाब बलिदानी मंदिर जो है ये युम्ना नगर के अंदर स्थी थै कहां पर युम्ना नगर में next question हमारा होडल की सराय का निर्मान किस ने करवाया है स्यांदार कोशन मनता है राजा सूर्जमल के दवारा गोडल की सराय का निर्मान किसके दवरा करवाए गया था राजा सुर्जमल के दवरा नाइस कोशन है हमारा सेंट एंडिडूज चर्च कहां पर स्थित है तो यह हमारा रेवाडी के अंदर स्थित है सेंट एंडी डूज चर्थ जो है वो कहां पर सेता है रेवाडी में हैस कोशन है हर्याना के कौन से गुर्दवारे में आने से बिमारी ठीक होने की माननेता है बहुत अच्छा कोशन मनता है नीम साहिब गुर्दवारा है जहां पर आने से गुर्दवारे में बिमारी ठीक होन दोनों नाई हल भी है और मौरक हल भी है ये दोनों के दोनों प्राचीन समय में खेत जोतने के लिए प्रियोग किये जाते थे हैं किसान का देवता के रूप में जाना जाता है option B जो रहेगा वो हमारा right रहेगा हम बात करें हैं बगवान बलराम की बगवान बलराम को किसानों के देवता के रूप में जाना जाता है next question है बारगव समुदाई के संस्थापक कोन है बारगव समुदाई के संस्थापक की दोस्तों हम बात करें तो right option हमारा C रहेगा चवण रीजी बारकाव समुदाई के संस्तापक कोन है चवण रीजी नेस्ट कोशन है हमारा कागज में कागज की राज्ये में सरवादिक मील किस दिले में पाई जाती है नेस्ट कोशन है बारतिय अंक निर्मान निगम एलिस गो जिसको कहा जाता है इसकी साखा किस्थ आपना कहाँ पर की गई एक तो दोस्तो सम्रू बेगम का सित्र पूछा गया था गर नाल से समंदित यहां पे पूछा गया है सा अलम की पतनी सम्मुरू बेगम कहां की थी राइट ऑप्षन की बात करें तो ऑप्षन सी रहेगा रेवाडी जिले से ठीक है सा अलम की पतनी सम्मुरू बेगम रेवाडी जिले से समंदित थी next है दोस्तों हमारा हरियाना में सहाजां की बावडी स्थित है सहाजां की बावडी की दोस्तों हम बात करें तो right option C रहेगा रोतक में हरियाना में सहाजां की बावडी जो है वो रोतक जिले में स्थित है next question है 20 मी जनगना 2019 के अनुसार सरवादिक खरगोस वाला जिला है सरफ से ज़्यादा खरगोस जो है वो में वात में पाई जाते हैं ठीक है बीश मीं जनगर्णा अगर पसु जनगर्णा की हम बात करें तो नेस कॉशन दोस्तों रहेगा हमारा परसिद रिलेक्सो जूता उद्योग कहां पर स्थिद है तो दोस्तों ये रिलेक्सो जूता उद्योग है ये जजज़ जिले के अंदर स्थिद है 1995 में और 1996 में वर्ष के दुरान इसकी यूनिट जजज़ के अंदर पहली यूनिट जज़़ के अंदर लगाई गई थी हर्याना का पहाड़ों का नगर किसे कहा जाता है तो तोसाम को कहा जाता है तोसाम के दोस्तों पंच्टित थोड़े से फैमस है वहां पर एक मंदिर भी बना हुआ है तो हर्याना का पहाड़ों का नगर किसे कहा जाता है तो तोसाम को कहा जाता है नेस्ट कोशन है हर्याना के किस जिले में बहुन निर्मान की सामगिरी सरवादिक पाई जाती है तो बहुन निर्मान की सामगिरी जो है वो गुरुगराम में सबसे जादा पाई जाती है कहां पर गुरुगराम में तो राइट अप्सन हमारा हो जाता है ऑप्सन डी वेसे दो जिया जो बहुन सामगिरे का पाई जाती है वो गुर्ग्राम जिले में पाई जाती है रायाट अप्षन हमारा हो जाता है उप्षन-अप्षन-गोशित किया गया तो रायट अप्षन अमारा हो जाता है ए 2017 वर्स के दोराण पूरा पुँछा जाए तो 1 अपरेल एक अपरेल 2017 वर्स के दुरान हर्याना राज्या को केरोसिन मुक्तगोसित किया गया था राज्या के किस जिले में यूरेनियम के बंढार मिले हैं तो राइट अप्सन हमारा A रहेगा महंदरगड राजय में यूरेनियम के बंडार कहां से मिले हैं तो मेहंदरगड से मिले हैं राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन A नेस्ट कोशन है हर्याना के किस जिले किस वन्य जीव अबैरने में खेर वैसाल के वरिक्स की परदानता है तो राइट उप्सन की बात करें तो उप्सन हमारा B रहेगा काले सर वन्य जीव अबैरने में असरवादिक मात्रा में खेर वैसाल के वरिक्स पाए जाते राइट उप्सन हमारा हो जाता है उप्सन B इस क wasting है राजय में पंशायतی राज का मद्य शतर है मज्य सतर की दोस्तों हम बात करें तो right option C है पंचायद सिमीती पंचायद सिमीती जो है राज्ये में पंचायदी राज का मज्य सतर माना जाता है right option है हमारा C बाद का सबसे बड़ा अत्यादुनिक खेल शातराबा स्थापित कहां पर किया गया है तो ये भी दोस्तों हमारा right option B रहेगा गुरू ग्राम में बारत का सबसे बड़ा खेल अत्यादुनिक जो शातराबा स्थापित किया गया है ये गुरू ग्राम में किया गया है next question है अजाद इन फोज के किस सिपाई ने मनिपूर दर्ती पर तरंगा फेराया था निग्रू आस्टेलियन के जाती के थे right option हमारा B रहेगा C स्वाल सबिता के लोग निग्रू आस्टेलियन जाती से बंदित थे right option है हमारा option B संदर सेखर अजाद स्टेडियम कहां पर स्थित है right option की बात करें तो उप्षन हमारा A रहेगा फृरिधाबाद में ठीक है यहाँ पे दोस्तो ये स्टेडियम है ठीक है अलग जग है दोनों नईसे قوेशन हेमारा हृयाना के एक मात्र वाज़ टावर कहा पर श्थीत है सभी को पता है ये क्वेशन कई बार हमने पेचे करवाया है ये साल्वन गाम दोस्तो करनाल में है वेशे वेसे बहुत श्यांदार गाव बना हुआ है यहाँ पर मतलब हुचे हुचे चबूत्रे बनाए हुए है जोहड पर ठीक है गया हुआ हूँ इस गाव में और चारों तरफ जो है जो हमारे पीपल के पेड़ है वो लगाई गई है ठीक है और बहुत सारी बुढ़े बुजरु प्राइट ओप्सन हमारा रहेगा ओप्सन B महाबार्थ की यूद से पहले कुरुक्षेतर में कुल कितने यूद लड़े गए तो 20 यूद लड़े गए थे हरियाना में उद्योग वैवेपार वर्स का योजन किस वर्स हुआ प्सन की बात करें तो ओप्सन हमारा बी रहेग कौन सा है रूड की राइट ओप्सन जो रहेगा वो रहेगा ओप्सन हमारा बी रूड की रूड की गाउं कहां पर है तो यह रूत तक में कहां है रूत तक में इस नगर को दरम नगरी के नाम से भी जाना जाता है किसको राइट ओप्सन की बात करें तो ओप्सन B हमारा रा करें तो राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन है हमारा डी रेवाडी के कुंड में हर्याना में सलेट्री प्रत्र की सबसे बड़ी खान जो है वो रेवाडी के कुंड में है ठीक है तो राइट ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन डी नेस्ट कोसन है हमारा सूरिय कंप करें तो अर्याना का अर्याना का ग्यान सुरोवर कहां परसीत है घ्रिघंस भात करें तो option हमारा रहेगा A, कुरुक शेतर में, next question है हमारा, देश के सनेटरी समानों का अरियाना से ही उत्पादित होता है, एक तिहाई, एक चोताई, ये भी दोनों या दो तिहाई, right option की बात करें तो option रहेगा हमारा A, एक तिहाई, देश के सनेटरी समानों का एक तिहाई बाग हरियाना से ही उत्पादित होता है नेक्स्ट क्योस्टन है दोस्तों हमारा सभी पंचायतें ओनलाइन करने वाला पर्थम बलोग है पर्थम बलोग कौन सा है तो राणिया बलोग है पर्थम सभी पंचायतें ओनलाइन करने वाला पर्थम बलोग है हमारा राणिया सिर्षा की दोस्तों हम बात कर रहे हैं तो यह थी दोस्तों आज के हमारे बहतरीन और स्यांदार क्योस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें नेक्स्ट पार्ट दोस्तों 500 ही क्योस्तों का हम लेके आएंगे ठीक है जिसमें complete एक बुक को अलग रख देंगे उसका पूरा नि मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में तब तक दोस्तों नमस्कार जै हरियना जै बार्ट